Hello friends, welcome to UPSC wallah। सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। बुनियाद बैच में आपका पॉलिटी का जो क्लास 10 का एनसीईआरटी है वह शुरू हो चुका है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट 2, और इसमें हम पावर शेयरिंग यानी सत्ता की साझेदारी की जो चर्चा है वह चैप्टर 1 में लास्ट कर चुके हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाकर देखिए। अब देखो आगे हम बात करेंगे चैप्टर 2 की सत्ता की जो साझेदारी है, जो पावर शेयरिंग है वह किस तरीके से की जाती है, उसी का एक रूप है federalism, संघवाद, और भारत के द्वारा किस तरह के संघवाद को अपनाया गया है, कौन सी ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो संघवाद को बल देती हैं, और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस की यूपीएससी ने क्या-क्या प्रश्न पूछे हैं, मेंस में कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, करंट अफेयर से क्या इसका रेलेवेंस है, उन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। I hope आप सभी की स्टडी अच्छी चल रही होगी, रिवीजन करते रहिए, है ना, टाइम टू टाइम। एंड बाकी जो क्लासेस अब तक हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखी है, मान लीजिए 4-5 क्लासेस अगर आपकी लास्ट छूटी हुई है, उन सभी को जाकर देखिए। शॉर्ट नोट्स आप अपने बना सकते हैं ताकि आप एक क्विक जो रिवीजन है वह नोट्स से कर सके। तो अभी तक हम 1 2 3 4 एंड 5 जो है हमारा चल रहा है लोकतांत्रिक राजनीति, ठीक है। कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट 3 और 4 क्लासेस में इसको हम फिनिश कर दें, then class 11 पर हम आ जाएंगे, ठीक है। और क्लास 11 एंड 12 के जो इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी है उसको करने के बाद हम सीधा हमारा हिस्ट्री या ज्योग्राफी जो मेन कोर सब्जेक्ट्स है हमारे सेकंड नेक्स्ट उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। और इसमें हम लास्ट देखो, मैं 2 मिनट में आपको बता देती हूँ कि आखिर हमने पढ़ा क्या था सत्ता की साझेदारी में। आज का जो आपका टॉपिक है वह संघवाद है, ठीक है। अब देखो सत्ता की साझेदारी का मतलब ये था कि अगर आप एक देश, आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री की हम बात करेंगे तो वहां पर सत्ता जो है वह सभी के हाथों में, जो कम्युनिटी है कहीं ना कहीं से उनका या तो पार्टिसिपेशन होना चाहिए, अगर नहीं होगा तो उनके बीच में टकराव होगा। अगर उनके बीच में किसी भी तरह का टकराव होता है तो उसका सॉल्यूशन, वो जो कंफ्लिक्ट होते हैं वह आसानी से नहीं सुलझते, उसको वो कई तरीके से कई बार वह बहुत ज्यादा वायलेंट हो जाते हैं और ये जो है वह पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए अच्छा नहीं होता। तो इसलिए हम पावर शेयरिंग करते हैं। कई तरह इस, कई इसके तरीके हो सकते हैं। भारत में जो पावर शेयरिंग का तरीका अपनाया गया है वह क्या है, federalism, यानी एक से अधिक स्तर पर जो सरकारें हैं और जो कि इंडिपेंडेंट है उनकी व्यवस्था की गई है। केंद्र स्तर पर हम देखेंगे कि नेशनल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, एंड नेशनल लेवल पर एंड स्टेट लेवल पर जो है वह स्टेट गवर्नमेंट है। बाकी हमने सेवेंटी थर्ड जो सेवेंटी थर्ड हमारा अमेंडमेंट था उसके बाद क्या है हमारा कि जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है वह भी अस्तित्व में आ जाता है। तो इस तरह से हमने पावर शेयरिंग किया हुआ है। इसके अलावा प्रेशर ग्रुप्स है, इसके अलावा और भी पॉलिटिकल पार्टीज एंड बाकी सब है जो कि सभी मिलकर हमारे यहाँ पावर शेयरिंग करते हैं, ठीक है। ये सारी बातें हमारी लास्ट हुई।
अब देखो हमने दो बातें पढ़ी थी पावर शेयरिंग में कि एक तो आपका हॉरिजॉन्टल रूप होगा जिसमें लेजिस्लेटिव होगा, आपका एग्जीक्यूटिव होगा, जुडिशरी होगा, ठीक है। और यहाँ पर जुडिशरी को हालांकि एग्जीक्यूटिव के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा, लेकिन जो जुडिशरी है वह एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव पर एक कंट्रोल का काम करेगी, तो एक तरह से चेक एंड बैलेंस हो जाता है, इसको हमने समझा। सेकंड हमने देखा कि वर्टिकल रूप होता है, और ये वर्टिकल पे हमने क्या देखा था कि आपके नेशनल लेवल पर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है और आपका स्टेट लेवल पर स्टेट गवर्नमेंट है, देन फिर आपके लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है। ये सारी ये तो इस वर्टिकल जो ये रूप है बच्चों, यही है आपका दोस्तों federalism, यही जो ऊर्ध्वाधर जो वर्टिकल ऊर्ध्वाधर हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका ये वर्टिकल फॉर्म है यही आपका क्या है, संघवाद, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं आगे। सो, आज के टॉपिक में पढ़ने क्या क्या वाले हैं। सबसे फर्स्ट है हमारा federalism संघवाद में व्हाट इज federalism, आखिर जो संघवाद है वह है क्या, difference between unitary system and federal system. UPSC का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि भारत में संघवाद की कौन कौन सी विशेषताएं हैं एंड एकात्मक की कौन कौन सी विशेषताएं हैं, संघवाद एंड एकात्मक, ठीक है। What make India is a federal country, कि आखिर ऐसा क्या है कि जो भारत को फेडरल बनाता है, संघवाद बनाता है, वह कौन सी ऐसे फीचर्स है, कौन सी ऐसी विशेषताएं हैं। हाउ इज federalism प्रैक्टिस, ठीक है, कि आखिर किस तरीके से हमने इसको लागू किया है, किस तरीके से जो federalism है वह चल रहा है, ऐसे कौन से हमने कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन किए या फिर हमारे यहाँ किस तरह का जो स्पिरिट है, जो आ, तरीका है वह अपनाया गया, उस पर हम बात करेंगे। डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, ठीक है, आखिर जो विकेंद्रीकरण है, विकेंद्रीकरण जो है वह किस तरीके से किया गया है, हमने इसमें लोकल सेल्फ गवर्नमेंट तक की जो बात है वह करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे आज के टॉपिक है। चलिए तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आज की क्लास में मेन मेन जो टॉपिक्स है वह आखिर आपके है क्या। देखो सबसे फर्स्ट तो जब हम federalism वर्ड की बात करेंगे तो ये कहाँ से लिया गया है। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें पहले मैं आपको बताती हूँ। अच्छा पहले हम लिख लेते हैं एक बार, ठीक है, पहले एक बार ये देख लेते हैं कि आखिर कौन-कौन से जो टॉपिक्स हैं वह हम इस चैप्टर के अंदर करने हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको चीजें याद रहें, कंसाइज वे में आप चीजों को जल्दी से रिवाइज कर पाए, तो आप जो शॉर्ट नोट्स हैं वह बना सकते हैं। एज अ फ्लो चार्ट हम चीजों को कवर करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे फर्स्ट देखो, संघवाद आखिर है क्या, संघवाद क्या है इसको समझेंगे, व्हाट इज federalism. सेकंड हम इसमें देखेंगे कि भारत की संघीय व्यवस्था कैसी है। सेकंड हम इसमें बात करेंगे भारत की संघीय व्यवस्था, और इसमें हम लगभग सेवन जो इसके फीचर्स विशेषता है उसकी बात करेंगे। What make India a federal country.
थर्ड, हम इसमें देखेंगे कि संघीय व्यवस्था आखिर चलती कैसे है और क्या इसकी सीमाएं हैं, क्या इसके चैलेंज है, चैलेंजेस रहे। संघीय जो व्यवस्था है, ठीक है, वह कैसे चलती है, हाउ इज फेडरल प्रैक्टिस्ड। साथ ही हम इसमें कुछ चैलेंजेस की बात करेंगे कि संघीय व्यवस्था के लिए जो कुछ टेस्ट है वह अब तक हमारे डेमोक्रेटिक कंट्री में हो चुके हैं। फॉर, फॉर एग्जांपल, भाषाई रूप से जब हमने राज्यों का गठन किया, ठीक है, लैंग्वेज के आधार पर जब राज्यों का हमने गठन किया, ये एक इसके लिए चैलेंज था, टेस्ट था। लिंग्विस्टिक स्टेट्स, भाषाई राज्य। सेकंड है भाषा नीति। भाषा नीति ने आखिर किस तरीके से एक दूसरा टेस्ट लिया भारत के फेडरल, अ, संघवाद का जो तरीका था, भाषा नीति, लैंग्वेज पॉलिसी। जब तक मैं लैंग्वेज पॉलिसी नहीं बताती तब तक आप ये बताओ कि क्या हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया, नेशनल लैंग्वेज है या केवल राज्यकाज भाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है। भाषा नीति, लैंग्वेज पॉलिसी। इसके अलावा जो हमारे सेंटर स्टेट जो रिलेशन है, केंद्र राज्य जो संबंध है, सेंटर स्टेट जो रिलेशन है, ये किस तरीके से चैलेंज प्रस्तुत करते हैं। एंड लास्ट है डिसेंट्रलाइजेशन, ठीक है, विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण का क्या मतलब होता है कि जब केंद्र और राज्य अपनी जो शक्तियां हैं वह लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के साथ साझा करते हैं, उसको हमने डिसेंट्रलाइज कह दिया। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि एक सेंटर पॉइंट ना रहे, अ, शक्तियों का, इनका बंटवारा जो है वह होता रहे। डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, भारत में विकेंद्रीकरण, ठीक है, भारत में विकेंद्रीकरण। सबसे फर्स्ट देखो, जब हम संघवाद की बात करेंगे कि आखिर संघवाद जो है वह है क्या, ठीक है, क्या इस शब्द के मायने है। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि अगर ये जो वर्ड है अमेरिका में कहा जाता है कि वहां पर भी संघवाद है और भारत में भी अगर संघवाद है, तो इसके, इसके लिए जो कौन-कौन से ऐसे शब्द है जिसमें डिफरेंस है, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा क्या कहता है। देखो, जब कभी किसी वर्ड के बारे में ये लगे ना कि अरे ये जो शब्द है ये बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है और इंडिया का क्या नेचर है नहीं समझ में आ रहा, तब सीधा आपको अपना कॉन्स्टिट्यूशन देखना है बच्चों। कॉन्स्टिट्यूशन में अगर आप आर्टिकल वन याद कर लो, आर्टिकल वन आपसे क्या कहता है, क्या आर्टिकल वन आपसे ये कहता है कि फेडरल है, जो इंडिया है वह फेडरल है। फेडरलिज्म की बात, फेडरल वर्ड यूज किया गया है या यूनियन वर्ड यूज किया गया है?
India shall be India that is Bharat shall be a union of state कहा गया है, फेडरल वर्ड यूज नहीं किया। देखो हिंदी में हालांकि आप देखोगे कि जो आपका ये federalism है, ठीक है, आप हिंदी में देखो कि संघ वर्ड ही आप यूनियन के लिए यूज कर रहे हो, संघ वर्ड ही आप federalism के, के लिए यूज कर रहे हो, लेकिन इनका जो अंतर है ना वो काफी डिफरेंट है। इन दोनों के अंतर में काफी तरीके, इनका जो बनने का तरीका है वो उसमें काफी डिफरेंस है, ठीक है। इस आधार पर हम एक क्वेश्चन भी देखेंगे। तो देखो सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा जो है वह संघवाद बता देती हूँ कि आखिर जब हम फेडरल की बात करेंगे, जो federalism है, जो आपका संघवाद है, ये किस शब्द से बना है, तो इसके लिए एक वर्ड यूज होता है, लैटिन वर्ड, याद रखना लैटिन वर्ड है या फिर ग्रीक है, लैटिन वर्ड है फ्यूडस, एंड इसका मतलब होता है ट्रिटी, किसी तरह की संधि करना, किसी तरह की संधि करना, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसको इसको कहा जाता है जनरल रूप से संघवाद, मतलब किसी तरह की जो संधि है कि चलो राज्यों के द्वारा मिलकर एक संधि समझौता कर लिया गया। सो federalism की एक डेफिनेशन मैं लिखती हूं और उसके बारे में फिर हम थोड़ा सा उसका पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक है। देखो federalism की जब हम बात करेंगे, एक इसकी डेफिनेशन है जो कि आपको याद करनी है, लिख लो मेरे साथ साथ। Federalism is a system of is a system of government in which the same territory, ध्यान रखना, in which the same territory is controlled by is controlled by two level of government, two level of government. अब देखो हम कैसे समझेंगे आखिर इस डेफिनेशन से, इस चीज को समझो। सबसे फर्स्ट इसमें कहा है कि एक ऐसा सिस्टम है, सरकार का एक ऐसा तंत्र है जिसमें एक सेम टेरिटोरी में, ठीक है, एक ही जो क्षेत्र है उसमें दो सरकारें रहेंगी, ठीक है, एक ही क्षेत्र में दो सरकारें रहेंगी। अब ये बताओ कि अगर एक ही क्षेत्र में दो सरकारें रह रही हैं तो लोग कहाँ जाएंगे? आप मतलब एक ही जो पब्लिक, जो ही जो एक ग्रुप है, आप उसी पर तो शासन कर रहे हो ना। आपके सिटीजन्स तो अलग अलग नहीं हो गए कि सेंट्रल गवर्नमेंट के सिटीजन्स अलग है या फिर स्टेट गवर्नमेंट के सिटीजन्स अलग है या फिर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के सिटीजन्स अलग है। हाँ, वोटर आईडी के आधार पर आप जरूर कह सकते हैं कि भाई कोई जो है वह कहाँ का रेसिडेंट है, बट इसके अलावा बच्चों, इसके अलावा आपको याद रखना है कि federalism का जो मतलब है वह क्या है कि एक ऐसा जो सरकारी एक ऐसा तंत्र तैयार कर देना जिसमें क्या हो कि एक ही भूभाग में, एक ही भूभाग में डिफरेंट लेवल पर जो है वह गवर्नमेंट हो, लेकिन वह सेम सिटीजन पर शासन कर रही है, सेम टेरिटोरी पर शासन कर रही है, ठीक है। सेम टेरिटोरी है, सेम सिटीजन से, ध्यान रखना, अलग से अगर ये हो कि अलग अलग नागरिक समूह पर शासन कर रही है वो गलत हो जाएगा, या फिर अलग अलग क्षेत्रों में शासन कर रही है वो भी गलत हो जाएगा। तो इसमें अलग अलग क्षेत्र वर्ड यूज नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हर एक डेफिनेशन जब आप देखोगे ना कि चाहे आप federalism की डेफिनेशन देख लो, चाहे आप अब तक हमने डेमोक्रेसी की डेफिनेशन देखी और एक डेफिनेशन से पूरा हमने जो डेमोक्रेसी है वह कवर कर लिया कि डेफिनेशन में पीपल ऑफ द लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार है, ठीक है, इलेक्टेड बाय पीपल, गवर्नमेंट उसमें क्या होगी, फॉर्म उसमें क्या होगी, सारी बातें हमने देखी। सेम उसी तरह से जब आप किसी भी डेफिनेशन को देख लेना उठा के, सारे डेफिनेशंस को अगर आपको ठीक तरीके से याद करनी है और उसको समझना है, बस ठीक वैसे ही जैसे मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि अगर क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन इसी से आ जाएगा, लेकिन आप समझ नहीं पाओगे कि ये इस एक लाइन से क्वेश्चन था। क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो federalism है वो अलग अलग टेरिटोरी पर अलग अलग तरीके से शासन कर रहा है, या फिर अलग अलग जो पीपल, अलग अलग जो लोगों का समूह है, नागरिक समूह है, उस पर शासन कर रहा है। दोनों बातें गलत होंगी, ठीक है। तो इसकी जो डेफिनेशन है वह क्या हो गई, people is a system of class में साथ साथ में ही याद कर लिया करो, क्लास में साथ साथ में ही याद कर लिया करो, इस तरह की इंपॉर्टेंट कि federalism जो है फ्यूडस वर्ड से निकला है, फ्यूडस वर्ड का होता है ट्रिटी, और एक डेफिनेशन जो कि हमने पढ़ी कि federalism is a system of government in which the same territory is called is controlled by two level of government, ठीक है। तो federalism का मतलब जानते हैं क्या होता है कि एक से अधिक स्तर, अगर मैं एक कीवर्ड आपको दूं ना तो इसका मतलब क्या होता है, more than one level of government, one level of government, एक से अधिक स्तर की सरकारों का होना, एक से अधिक स्तर पर सरकार का होना, ठीक है। अब देखो ये कैसे है कि हमने नेशनल जो हमारे इंटरेस्ट थे और नेशनल जो हमारे इश्यूज थे, इसके लिए हमारे पास राष्ट्रीय सरकार है, इसके लिए हमारे पास क्या है, नेशनल लेवल पर जो है वह क्या है बच्चों, सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है। सेकेंड लेवल पर जब हम बात करेंगे तो आपके स्टेट लेवल पर आपका स्टेट गवर्नमेंट है, राज्य स्तर पर आपकी राज्य सरकार है। तो देखो शुरुआत में जब हमारा संविधान लागू हुआ था उस वक्त हमारे पास केवल यही दो लेवल थे, याद रखना। वैसे तो पंचायतें, म्युनिसिपालिटीज अपने तरीके से काम कर रही थी, लेकिन हमने उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन में जो दर्जा है वह नहीं दिया था। अब अब हो गया सेवेंटी थर्ड आपका अमेंडमेंट, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, सेवेंटी थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है वह क्या कहता है, वह लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात करता है और इसके द्वारा डिसेंट्रलाइजेशन होता है पावर का। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या हुआ, आगे हम देखेंगे कि आपकी जो सेंट्रल और आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट है ना, इन्होंने अपने जो पावर्स है वह ट्रांसफर किए थे किसको, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को, स्थानीय सरकारों को। तो पहले मूल रूप से तो हमारे ये दो ही स्तर थे, फिर तीसरा स्तर हमारा सेवेंटी थर्ड के बाद से जुड़ा जो कि था पंचायतें, ठीक है। तो सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट आपका पंचायतें एंड आपका म्युनिसिपालिटीज, यानी हम केवल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट लिख दें, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये तीन स्तर पर सरकारें होगी, बस इसी को हमने संघवाद कहा। अब देखो एक और जो वर्ड है जो नीति आयोग ने अपना एजेंडा बना रखा, बार बार आप कहते हैं कि नीति आयोग जो है वह किस आधार पर काम कर रहा है, कोऑपरेटिव federalism. अब ये वर्ड देखो कोऑपरेटिव, अगर क्वेश्चन आएगा मान लीजिए मेंस में क्वेश्चन आएगा कोऑपरेटिव federalism क्या है और हम इसे कैसे अपना रहे हैं, नीति आयोग जो है इसे कैसे अपना रहा है, कोऑपरेटिव federalism, सहकारी संघवाद। और यूपीएससी प्रीलिम्स में कैसे क्वेश्चन पूछता है पीटी में कि सहकारी संघवाद क्या है, एक लाइन उसने जो है वह लिख दी कि सहकारी संघवाद जो है वह क्या है। तो जब national state and local self government जब एक ही प्रॉब्लम को आपस में मिलकर एक एक एकीकृत एक इंटीग्रेटेड जो अप्रोच है वह अपनाकर इसको सुलझाती है, उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, वही आपका सहकारी संघवाद हो गया। मतलब साथ साथ मिलकर जो है वह काम कर रही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सहकारी संघवाद यानी कोऑपरेटिव federalism. क्लियर? तो ये कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि हमें चैप्टर शुरू करने के पहले समझना थी, सो आपने समझ लिया। अब देखो अब आगे हम चलते हैं। अब एक बात और समझो, कल हमने समझा था पावर शेयरिंग, ठीक है। कल हमारी जो चर्चा है बच्चों में पावर शेयरिंग की हुई थी, और पावर शेयरिंग में हमने देखा कि कई तरीके से हो सकता है, और एक तरीका यही होता है कि एक से अधिक स्तर पर सरकारों का बना देना, और ये जो एक तरीका है ये काफी फेमस है। अभी अगर हम कहें कि मॉडर्न जो डेमोक्रेटिक सोसाइटीज है उन सभी में काफी फेमस है, जिसमें एक से ज्यादा स्तर पर जो है वह सरकारों का होना होता है। इसके अलावा इसके और भी कई प्रकार होते हैं जिसे हम आगे समझते हैं, ठीक है। चलो इसका जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लो और अब हम चलते हैं आगे। तो देखो सबसे पहले तो अब एक क्वेश्चन आपसे पूछूं, बता पाएंगे? अभी अभी चैप्टर शुरू नहीं हुआ है, चैप्टर शुरू नहीं हुआ, अब चैप्टर शुरू होगा, ठीक है। Consider the following statement regarding federalism. Federalism is a system of government in which the power is divided uh, between different level of government. अभी तो यहाँ पर लिखा है कि अलग-अलग स्तर पर सरकार है। अगर यहीं पर लिखा होता कि केवल एक से ज्यादा स्तर होते हैं या भारत में केवल दो स्तर पर सरकार है, केवल टू टायर गवर्नमेंट है, तो गलत हो जाता है ना। तो ओनली वर्ड या फिर स्पेसिफिक अगर कोई फीचर इसमें डाल दिया जाता तो वो गलत हो जाता। The power of different level of government are dependent on each other, ये एक दूसरे पर निर्भर रहती है। इसमें क्या कहा जा रहा है कि ये जो है, अगर हम सेंट्रल लेवल ऑफ, ध्यान रखना मैं क्या कह रही हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें और यहाँ पर हम बच्चों स्टेट गवर्नमेंट की बात करें, तो क्या ये दोनों एक दूसरे पर निर्भर हैं या फिर ये इंडिपेंडेंट हैं?
ये या फिर ये इंडिपेंडेंट है। याद रखना आपसे इनकरेक्ट जो वर्ड है वह पूछा गया है। क्या अब तक मैंने आपसे ये कहा है कि ये दोनों जो है वह आपस में इंडिपेंडेंट नहीं होंगी या आपस में एक दूसरे पर निर्भर है? याद रखना इनकरेक्ट पूछा है, so answer is two only. Second जो है वह गलत होगा, फर्स्ट जो है वह बिल्कुल सही है। अब देखो सेकंड गलत क्यों है ये जानो सबसे पहले। तो देखो बच्चों, federalism एक कैसा सिस्टम है हमारे यहाँ कि जिसमें एक जो है वह सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, एक जो है वह सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल अथॉरिटी हो गई है हमारी, ठीक है, सेंट्रल अथॉरिटी हो गई। और इसके बाद हमने क्या किया, जो और भी कॉन्स्टिट्यूशन में जो वेरियस यूनिट्स है, जो राज्य हमने डिवाइड किए गए हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हुए हैं, ठीक है, जो सामान्यतः हमने स्टेट के रूप में अपनाए हैं इन स्टेट के बीच में, तो इन दोनों के बीच में हमने पावर शेयरिंग जो है ये हमारे federalism का एक रूप हो गया। तो विभिन्न सरकारों के बीच में एक ऐसी जो प्रणाली है जिसमें कि हमने सत्ता का जो विभाजन है वह किया, हमने पावर शेयरिंग किया। सो फर्स्ट आपका करेक्ट है। इसके अलावा देखो बच्चों कि नेशनल इश्यूज जो इंपॉर्टेंट है वो हमने सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दिया, जो state and local self government के लिए इंपॉर्टेंट थे वो हमने स्टेट गवर्नमेंट में डाल दिए, क्योंकि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बाद में आएगा, इसलिए मैंने स्टेट के साथ लोकल इश्यूज को। अब याद रखो बच्चों की both these level of government enjoy their power, they are independent, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक दूसरे पर जो है वह निर्भर नहीं है, बल्कि ये इंडिपेंडेंट है। और याद रखना कि अगर ये आंसरेबल है तो ये किसके लिए आंसरेबल है, तो बच्चों ये आंसरेबल है लोगों के लिए, उन लोगों के लिए जिन्होंने इनको चुना है। तो ये अलग-अलग स्तर पर, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट है तो सेंट्रल गवर्नमेंट सीधे पीपल्स के लिए, लोगों के लिए आंसरेबल है, स्टेट गवर्नमेंट है तो स्टेट गवर्नमेंट सीधे स्टेट के जो लोग हैं उनके लिए आंसरेबल है, ना कि स्टेट गवर्नमेंट केंद्र सरकार के लिए, फिर केंद्र सरकार स्टेट गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। सो सेकंड रॉन्ग हो गया। एक क्वेश्चन का आंसर और बताओ। अब देखो बच्चों, मैं यहाँ पर आपको दो बातें और बताती हूँ। अच्छा, पहले ये तो कुछ उदाहरण है कि कहाँ कहाँ पर जो फेडरल फॉर्म है वह अपनाया गया है। Germany, South Africa, Switzerland, Sri Lanka, Brazil. याद रखना बच्चों कि जब आप श्रीलंका की बात करते हैं, आप बार बार यहाँ पर सुनते होंगे कि किस तरह की व्यवस्था है, राजनीतिक अस्थिरता जो पॉलिटिकल आप देखेंगे इनस्टेबिलिटी को लेकर श्रीलंका काफी समय से चर्चा में रहा। और यहाँ पर श्रीलंका में, अच्छा श्रीलंका का जो सिहली सेहल वाला है वो हम पढ़ चुके हैं ना, सेहली समुदाय जो यहाँ पर है। तो बच्चों श्रीलंका में क्या है कि यहाँ पर एकात्मक व्यवस्था है, यूनिटरी गवर्नमेंट का फॉर्म है, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है, एकात्मक शासन व्यवस्था है, एकात्मक शासन व्यवस्था है। तो अगर हम इस फोर को हटा दें ना, ठीक है, फोर को अगर हम हटा दें तो वन टू थ्री एंड फाइव जो है जर्मनी, साउथ, स्विट्जरलैंड और ब्राजील, ये सभी जो कंट्रीज है वह फेडरल फॉर्म को अपनाती हैं, ठीक है। चलो तो अभी अब मैं आपको बताती हूँ, हाँ थोड़ा सा और हमें देखना था कि जो federalism है वह क्या है एंड कुछ और बातें, उसके बाद हम आगे चलते हैं। तो सबसे पहले देखो कि अगर हम आर्टिकल वन की बात करें, अभी तक हम इतना पढ़ चुके, दो क्वेश्चन देख चुके, अब हम चलते हैं आर्टिकल वन पे, ठीक है। चलिए, तो आप सभी को व्हाइट पेज ही पसंद है, एक बार मैं व्हाइट पेज ले लेती हूँ। चलिए, आर्टिकल वन क्या कहता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल वन क्या कहता है? आर्टिकल वन को याद रखोगे federalism अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। आर्टिकल वन कहता है बच्चों इंडिया that is Bharat. अब देखो यहां से क्या पता चल गया आपको, इंडिया भी लिखा है आर्टिकल वन में और भारत वर्ड भी लिखा है। India that is Bharat, Hindi में भारत लिख दूं, English में कैसे भी लिख लो। इंडिया वर्ड भी है, भारत वर्ड भी है, भारत वर्ड भी है। ये वर्ड कहां से आए हम पढ़ चुके हैं ना, इंडिया और भारत कहां से, इंडिया इंडस से निकला तो भारत जो है वह भरत समुदाय से निकला, जिसका कि वर्णन ऋग्वेद में है। ये सारी बातें हो गई हमारी। तो India that is Bharat shall be a union of state. अब याद रखना, shall be a union of state कहा है, shall be a union of state. UPSC question पूछता है कि हमने यूनियन क्यों कहा, हमने फेडरल क्यों नहीं कहा। यूनियन वर्ड लिखा है बच्चों, याद रखना, हमने फेडरल वर्ड को यूज नहीं किया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। अमेरिका ने जो है वह, हम अमेरिका को एक अमेरिकन federalism कह सकते हैं, लेकिन इंडियन federalism नहीं कहते। हम इंडिया को यूनियन ही कहेंगे, लेकिन हाँ हमने उस federalism के जो सिद्धांत है हमने उसको अपनाया है, ठीक है, हमने उन सिद्धांतों को अपनाया है। तो इसके दो कारण थे कि अगर हम अमेरिका की तरह, अमेरिका और भारत में क्या अंतर है, तो देखो दो तरीके से federalism हो सकता है। एक तो अब ध्यान से सुनो, दो तरीके से जो है वह federalism हो सकता है, संघवाद हो सकता है, कई स्तर पर सरकारें हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल देखो, कई जो राज्य थे बच्चों, इसमें कई राज्य थे, इन सब ने कहा कि सुनो हम ऐसा करते हैं कि हम सब मिलकर ना एक बड़ा गवर्नमेंट का जो फॉर्म है वह तैयार करते हैं, इससे हमारी सुरक्षा में, इससे हमारी जो ताकत है उसमें वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तो ये फॉर्म जो है वह किसका है, वह अमेरिका का हो गया। और जब हम इंडिया की बात करेंगे, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका लिखना गलत हो जाएगा, हम केवल अमेरिका लिख देते हैं, ठीक है। और जब हम इंडिया की बात करेंगे, क्या इंडिया में ऐसा था कि पहले बहुत बहुत सारे राज्य थे? हाँ भाई, लेकिन पहले भी अखंड भारत था। बाद में फिर आप देखोगे कि किस तरीके से कुछ ब्रिटिश प्रांत हो गए, कुछ देसी रा, देशी राज्य हो गए, लेकिन इन the last क्या हुआ कि हमारे बीच में जो भारतीय संघ बना वह किसी संधि या समझौते का परिणाम नहीं था, जो कि फेडरल यानी फ्यूडल यानी ट्रीटी या संधि का वो है, ठीक है, अर्थ है। तो इंडिया में क्या था बच्चों, इंडिया में एक ही राज्य को शासन करने के लिए, एक ही जगह पर शासन करने के लिए हमने उसे डिफरेंट डिफरेंट रूप में बांट लिया। एक तो तरीका है कि टूटा हुआ था उसको जोड़कर एक करना, एक था कि पूरा जुड़ा हुआ है बस उसको हमने कुछ भागों में विभाजित कर लिया ताकि उस पर ठीक तरीके से शासन किया जाए। तो जो दूसरा रूप है वो इंडिया का है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हमने federalism कहा क्योंकि ये सब आपस में जुड़ गए, तो भारत को क्यों federalism नहीं कहा गया? तो यहाँ पर आपको याद रखना, ये यूपीएससी का पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए नहीं कहा गया बच्चों क्योंकि याद रखना कि इंडिया में अगर यूनियन वर्ड हमने यूज किया, इसका मतलब यह है कि किसी भी संधि या समझौते का परिणाम नहीं है हमारी एकता, किसी भी ट्रिटी का परिणाम नहीं है, संधि या समझौते का परिणाम नहीं है, तो इसलिए हमने फेडरल वर्ड नहीं लिया, ठीक है, क्लियर। चलो अब आगे चलते हैं। तो हमारा एक आर्टिकल तो कवर हुआ और इससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आर्टिकल वन। federalism अगर पढ़ना हो, समझना हो, आर्टिकल वन देख लो, कॉन्स्टिट्यूशन में सब लिखा हुआ है। अब देखो आगे हम बात करेंगे बच्चों कि ये जो federalism है ना, ये दो तरीके से और हो सकता है, दो व्यवस्थाएं और होती हैं इसमें। federalism के दो और तरीके हो सकते हैं। एक तो तरीका है कमिंग टुगेदर फेडरेशन। अगर हम टाइप्स देखें ना इसके, दो तरीके हैं। एक तो तरीका आपका हो गया coming together federation, coming together federation, ठीक है। इसका मतलब क्या था बच्चों कि दो या दो से अधिक जो स्वतंत्र राष्ट्र थे वो आपस में आकर मिल गए कि चलो अब हम एक हो जाते हैं, ये हो गया coming together federation, coming together federation, ठीक है, ये रूप हो गया। तो इसमें क्या होगा, इसकी कुछ बातें सुन लो, इसके क्या इंपॉर्टेंट, अ, वो होंगे एंड एग्जांपल्स। तो बच्चों इसमें इंडिपेंडेंट स्टेट थे जो साथ में आकर मिल गए, इसमें स्वतंत्र राज्य जो, जो थे ना, इंडिपेंडेंट स्टेट थे, वह साथ में आ गए, कमिंग टुगेदर, एक साथ आ गए, ठीक है। और इन्होंने एक बिगर यूनिट, एक बड़ी यूनिट बना ली, एक बिगर यूनिट जो है वह बना ली, ठीक है। साथ में याद रखना कि इसमें इक्वल पावर है, इसमें इक्वल पावर जो है वह सभी स्टेट को दिए गए, इक्वल पावर जो शेयरिंग है वह सभी स्टेट के साथ है। For example US, for example Switzerland, ठीक है, for example US and Switzerland, ये कमिंग टुगेदर फेडरेशन है कि साथ में आ जाते हैं ये सब एक बड़ी यूनिट को बनाने के लिए, कमिंग टुगेदर फेडरेशन। अब हम आते हैं सेकेंड टाइप ऑफ फेडरेशन पे, और ये जो फेडरेशन का रूप है बच्चों, ये क्या है कि जब एक बड़ा देश ही अपने अंदर की जो विविधता है, जो डाइवर्सिटी है, उसका सम्मान करते हुए उन्हें थोड़ी सी जो ऑटोनॉमी है वह दे दे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सेकंड फॉर्म है वो किस किस लिए आ गया, सेकंड फॉर्म क्या हो गया, holding together federation, holding together federation, ठीक है। और ये रूप हो गया ये वाला जिस, और इसका एग्जाम्पल इंडिया है, भारत, इसके अलावा बेल्जियम, इसके अलावा स्पेन, ठीक है, ये भी इसका रूप है। तो यहाँ पे क्या किया हमने, पावर्स को डिवाइड किया डिफरेंट डिफरेंट यूनिट में। हमने पावर को क्या कर लिया बच्चों, हमने पावर को डिवाइड किया अलग अलग जो यूनिट्स थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उनके अंदर हमने डिवाइड किया। एक नेशनल गवर्नमेंट बना ली और एक हमने स्टेट गवर्नमेंट बना ली। तो इसका मेन जो सेकंड वाले का मेन उद्देश्य था वह क्या था, अपनी जो डाइवर्सिटी है ना, इसका मेन उद्देश्य क्या था कि अपनी जो डाइवर्सिटी है उसका एक तरह से सम्मान करना और अलग-अलग जो स्वायत्तता है उसके लिए प्रयास करना, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमने बड़े-बड़े जो कॉन्सेप्ट है हमारे मेन समझ लिए। अब हम चलते हैं आगे। अब देखो फेडरेशन क्या है, अब आप सभी के लिए आसान होगा जो लिखा हुआ है, ठीक है। आइए पढ़ के देखते हैं। Federalism is a system of government in which power is divided between the central and various constituent units in the country. आ गई थी समझ में ये वाली बात, ये ये वाली बात है, ठीक है। सेकंड कहा federation has two level of government, both these level of government enjoy their power independent of other. तो हमने सेकंड में क्या समझा था कि जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, ये एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है। ये जो आंसरेबल होंगे, ये आंसरेबल किसके लिए है, ये लोगों के लिए आंसरेबल है, ना कि कोई किसी के सबऑर्डिनेट नहीं है। तो क्या सेंटर यूपीएससी ने देखो एक सेंटेंस पूछा था बच्चों, और उस सेंटेंस में क्या पूछा था कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है, जो स्टेट गवर्नमेंट है ये सबऑर्डिनेट है। आप भी सोचते होंगे क्या इस बात को, क्या केंद्र के अधीन है, क्या राज्य जो है क्या वह केंद्र के अधीन है, क्या सेंट्रल के सबऑर्डिनेट है क्या स्टेट? नहीं, उन्हें अपने विषयों पर जो ऑटोनॉमी, जो स्वायत्तता है वह मिली हुई है, ठीक है। जो ऑटोनॉमी, जो स्वायत्तता है बच्चों, वह मिली हुई है। One is the government form of the entire country that is usually responsible for a few subject of, uh, common national interest. अच्छा ये बताओ कि अगर हमने राष्ट्रीय एक सरकार चुनी, उसका मतलब ये था हमने उसको ऐसे विषयों पर, अ, नियम बनाने का जो अधिकार है वह दे रखा था जो कि एक तरह से हमारे यहाँ यूनिक ही बनने चाहिए। जैसे for example tax system, for example हमारा बैंकिंग सिस्टम, फॉर एग्जाम्पल हमारी विदेश जो नीति है, ये नहीं कि हर एक राज्य ने अपनी अपनी विदेश नीति बना ली, तो ऐसे में फिर कैसे काम चलेगा। तो जिस ऐसे मुद्दे, ऐसे मुद्दे केंद्र के पास रहे जिन मुद्दों पर हमारे पास एक यूनिक जो रूल बुक है वह होनी चाहिए, फॉर एग्जाम्पल बैंकिंग, ठीक है। Government at the level of uh, provinces or state that look after much of the day-to-day administration, administrating other state, ठीक है। तो हमारे दिन प्रतिदिन टाइप के जो काम होते हैं, जो गवर्निंग के काम होते हैं, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के काम होते हैं, इस तरह की जो शक्तियां स्टेट गवर्नमेंट को दी गई, ठीक है, जिन पर आवश्यकता नहीं थी कि एक यूनिफॉर्म जो रूल्स है वह बनाए जाए। अब हम आगे चलते हैं और अब हम समझते हैं एक क्वेश्चन और बताऊं, पढ़ा चुकी हूं ये सारा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर करो। Consider the following statement about unitary government. Unitary government, there can be a sub unit of government which are subordinate to central government. सरकार की उप इकाइयां हो सकती है जो केंद्र सरकार के अधीन है। क्या लिखा? अरे अभी तो हमने पढ़ा, केंद्र सरकार के अधीन लिखा हुआ है। Central government can passes to provisional, uh, pro, pro, uh, provincial government as well as local government. They are answerable to people of country, देश की जनता के लिए है और साथ साथ में जो केंद्र सरकार और अंतिम सरकार के साथ साथ स्थानीय स्तर, स्थानीय स्तर को भी पारित कर सकती है। क्या आंसर होना चाहिए इसका? अच्छा ये देखो बच्चों कि अभी तक हमने बात की कि क्या ये अधीन होंगी, एक शब्द तो आपने पकड़ लिया है ना, एक वर्ड तो आपने पकड़ लिया, क्या आंसर होना चाहिए इसका? क्या आंसर इसका? ये यूनिटरी गवर्नमेंट की बात हो रही है या फेडरल गवर्नमेंट की बात हो रही है? यूनिटरी या फेडरल? ऊपर एकात्मक लिखा है, संघात्मक मत पढ़ लेना इस तरह से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। सारी बातें जो है वह सही लिखी हुई है, ठीक है। अच्छा चलो अब मैं आपको ये बताती हूँ कि आखिर जब हम डिफरेंस की बात करेंगे कि यूनिटरी एंड federalism जो सिस्टम है इसके बीच में क्या डिफरेंस है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। तो देखो पहले तो आपका हो गया, पहले तो हम समझते हैं, अब देखो यहाँ ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि कौन-कौन से हमारे एकात्मक व्यवस्था को दर्शाते हैं, ऐसे कौन से प्रोविजन है जो कि हमारी जो व्यवस्था है उसको एकात्मक बनाते हैं। एकात्मक का मतलब है कि पावर का जो सोर्स है, जो पावर वह एक ही जगह पर फोकस्ड है एक तरह से, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने देखा कि इमरजेंसी में जो हमारी केंद्र सरकार है वह बहुत ज्यादा पावरफुल हो जाती है, राज्य की जो गवर्नमेंट है उसको निलंबन कर दिया जाता है, हटाया नहीं जाता है, लेकिन फिर भी उसको कुछ समय के लिए एक तरह से टर्मिनेट रखा जाता है। तो ये क्या है, टर्मिनेट रखा जाएगा या फिर उसको, ये सारे वर्ड्स हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी बहुत ज्यादा फोकस मत करने इन वर्ड्स पर, वरना कंफ्यूज हो सकते हो। तो हमने क्या किया कि तो वो इमरजेंसी वाली वो जो व्यवस्था है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पावरफुल थी, वो federalism को ज्यादा प्रमोट कर रहा है या फिर वह यूनिटरी। तो यहां पर कहा गया, एक बात सुनो, यूनिटरी सिस्टम, एकात्मक व्यवस्था हमारे संविधान की खूबसूरती है, लिख लो इस शब्द को, ठीक है, एकात्मक एंड संघात्मक। हमारे संग, संघवाद, संघवाद नहीं, हमारे संविधान, हमारे संविधान की ये खूबसूरती है कि विशेष परिस्थितियों में ये संघवाद से एकात्मक हो जाती है, ये संविधान की खूबसूरती, और अपने आप कैसे हो जाती है पता ही नहीं चलता। तो यहाँ पर मैं कुछ बातें ऐसे बताऊंगी, कुछ कुछ ऐसे जो प्रोविजंस है जो कि हमारे federalism को प्रमोट करेंगे और कुछ फीचर्स जो कि एकात्मक को, वो सारी बातें जो कि अब तक यूपीएससी पूछ चुका है। तो देखो बच्चों, एकात्मक का क्या मतलब है, जैसे कि आपने देखा कि जो आपके ऑल इंडिया लेवल की सर्विसेज होती है जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं, All India service, IAS, IPS, IFS कब जुड़ा? पहले आईएएस आईपीएस बस थी, आईएफएस 1966 में। और चूंकि आपको पता होगा कि राज्यसभा को स्पेशल पावर है ऑल इंडिया सर्विसेज के बारे में कि किसको बताना है किसको नहीं। तो यहाँ पर ऑल इंडिया सर्विस क्या बताती है कि अब जैसे एक आईएएस है वो अरुणाचल प्रदेश में भी आईएएस है, वह साउथ में भी है, वह नॉर्थ ईस्ट में भी है, वह हर जगह पर है, ठीक है, वह नॉर्थ में भी है, वह हर जगह पर है, ये जो हमारे हिंदी बेल्ट के स्टेट है वहां पर भी है। तो यहाँ पर एक तरह से क्या है, ये एकात्मक शासन व्यवस्था का रूप है, यानी ऐसी व्यवस्था जिसमें पावर शेयरिंग कम हो रही है, जबकि जो सेंट्रल पावर है वह किसी एक इकाई के पास, एक यूनिट के पास ज्यादा है। तो ये आपको, ये किसको प्रमोट करेंगे? अब आप समझ गए कि एक आईएएस जो है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता होगा राष्ट्रपति के द्वारा एक तरह से इनकी नियुक्ति की जाती है। सेलेक्ट तो हो गई है भाई यूपीएससी देकर, पीएससी एग्जाम देकर, ठीक है, होम स्टेट देकर, लेकिन आपको पता होगा कि राष्ट्रपति के द्वारा इनकी नियुक्ति, जो इनका अपॉइंटमेंट का जो लेटर है वह उन्हीं के द्वारा साइन होता है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया कि ये जो है ऑल इंडिया सर्विस, मतलब पूरे देश को एकीकृत करने का काम कर रहे हैं, तो ये हमारा यूनिटरी सिस्टम का एक ऑप्शन उदाहरण हो गया। सेकंड देखो, सेकंड क्या है कि अगर हम सिंगल सिटीजनशिप की बात करें, सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता, नागरिकता, अखिल भारतीय सेवाएं लिख लो, सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता। जैसे आप अमेरिका की जब हम बात करेंगे वहां पर डुअल सिटीजनशिप है। एक तो आप मान लीजिए अगर न्यूयॉर्क में रहते हैं तो वहां के भी सिटीजन हैं एंड ऑल ओवर आप अमेरिकन भी कहलाएंगे, डुअल सिटीजनशिप, लेकिन यहाँ पर आप भारतीय ही है। वो विविधता की बात है कि आप गुजराती है लेकिन फिर भी भारतीय, आप मराठी है लेकिन फिर भी भारतीय है, आप हिंदी बेल्ट के हैं फिर भी भारतीय है, नॉर्थ ईस्ट है फिर भी भारतीय, साउथ है फिर भी आप भारतीय है। तो यहाँ पर क्या है कि हम, हमारे यहाँ सिंगल सिटीजनशिप है और ये प्रमोट करेगा हमारे यूनिटरी सिस्टम को। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट फीचर क्या होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ये बताओ, लचीलापन होना चाहिए हमारे संविधान में, फ्लेक्सिबिलिटी। इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब ये है कि इसमें कुछ रूल्स जो है वह ऐसे बने हुए हैं कि फॉर एग्जांपल जैसे कि हम इमरजेंसी की बात कर लें, तो इमरजेंसी में जो हमारा पूरा सिस्टम है वह शिफ्ट हो जाता है संघवाद से यूनिटरी सिस्टम की तरफ, और इसमें जो केंद्र है उसके पास ज्यादा पावर हो जाती है, ठीक है। तो ये इमरजेंसी प्रोविजन किसमें आ गया, यूनिटरी सिस्टम में आ गया, एकात्मक शासन व्यवस्था का रूप, ठीक है। अब देखो सेंटर का पावरफुल, इमरजेंसी में आपको पता है कि केंद्र ज्यादा पावरफुल हो जाता है, तो यहाँ पर बच्चों जब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वह ज्यादा पावरफुल है, तो ये, ये किसका उदाहरण है, ये किसका उदाहरण होगा, ये एकात्मक, मतलब जब जब आपको लगे कि शक्ति जो है, जो पावर वह सिमट रही है, तो ये सिमटना किसी एक, आ, किसी भी अगर प्रोविजन से हो रहा है वह यूनिटरी सिस्टम का फीचर होगा, ना कि आपके फेडरल सिस्टम का फीचर होगा, ठीक है। इसके अलावा देखो नेक्स्ट है कि जब हम एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं, अच्छा एक बात सुनो, आपको ये पता है कि गंगाधरी शक्तिमान वाली बात, तो executive is a part of the legislature. जो हमारी कार्यपालिका है वही हमारी विधायिका है, ठीक है, जो हमारी कार्यपालिका है वही हमारी विधायिका है। तो इस तरीके से ये भी यूनिटरी सिस्टम का एक प्रोविजन हो गया। अब हम चलते हैं ऐसे कौन से हमारे यहाँ प्रोविजन है जो कि federalism को प्रमोट करते हैं। तो यहाँ पर देखो हमारे यहाँ डुअल गवर्नमेंट है, दोहरी सरकार है। आपको पता है कि इसके बाद फिर ट्राईफोल्ड गवर्नमेंट हो गया, त्रिस्तरीय सरकार भी हो गया अब सेवेंटी थर्ड सेवेंटी फोर के बाद ट्राईफोल्ड है ना, त्रिस्तरीय सरकार का रूप है। एंड सेकंड देखो कि अगर ये डुअल गवर्नमेंट है, मतलब पावर ऑफ डिवीजन जो है, डिवीजन पावर किया गया है, ठीक है, division of power, division of power between various level, और ये जो लेवल है सेंट्रल है, स्टेट है एंड लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, तो ये हमारा federalism का जो प्रोविजन है वह हो गया। थर्ड है हमारा रिजिडिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। देखो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वह कठोर है, रिजिड है, कठोरता है ना, जैसे लचीलापन। अब मान लीजिए क्वेश्चन आ गया कि जो हमारे संविधान, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फ्लेक्सिबिलिटी है, ये किस चीज को बता रही है, ये यूनिटरी को बता रही है। और अगर ये क्वेश्चन आया कि जो हमारे संविधान की जो रिजिडिटी, रिजिडिटी है, यानी आसानी से आप इसमें परिवर्तन नहीं कर सकते, इसकी कठोरता ये किसको बता रहा है, तो ये federalism को बता रहा है, ठीक है। तो rigidity of the of constitution. अच्छा, इसके अलावा देखो हम वेरियस लेवल में क्या बात करते हैं कि आपका यूनियन लिस्ट है, आपका स्टेट लिस्ट है, आपका कॉन्करेंट लिस्ट है, इस पर भी आगे मैं बताऊंगी। इसके अलावा एक और बात सुनो बच्चों, इंडिपेंडेंट जुडिशरी, इंडिपेंडेंट, ठीक है, अगर हम जुडिशरी की बात करें कि हमारी जो न्याय व्यवस्था है वह कैसी है, स्वतंत्र है, स्वतंत्र न्यायपालिका। तो स्वतंत्र न्यायपालिका किसका हिस्सा होगा, स्वतंत्र न्यायपालिका है तो ये अच्छे तरीके से इंटरप्रेट कर पाएगी, ये फाइनली तरीके से जो है हमारे संविधान में जो शक्तियों का विभाजन किया गया है उसको बता पाएगी। इस तरीके से स्वतंत्र न्यायपालिका जो है वह संघवाद को ज्यादा मजबूत बनाती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर बात की किसकी, संघवाद और इसके क्या प्रोविजन है, और एकात्मक व्यवस्था, यूनिटरी गवर्नमेंट, और भारत में कौन कौन से ऐसे प्रोविजन है जो कि यूनिटरी का हिस्सा है। प्लीज एक स्क्रीनशॉट ले लो, साइड हो गई हूं मैं, ठीक है, जल्दी से। तो यहां पर हम federalism को समझ चुके, अब हम बात करेंगे कि अगर, अच्छा ये देखो कुछ और पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ, ठीक है, इसमें कुछ और पॉइंट्स भी बताती हूँ कि देखो जब हम एकात्मक व्यवस्था की बात करेंगे ना बच्चों, तो एकात्मक व्यवस्था में जानते हो क्या है कि यहां पर एक यूनिट दूसरी यूनिट के सबऑर्डिनेट होगी, अधीन रहकर काम करेगी।
सबऑर्डिनेट, एक अधीन जो शब्द आ जाता है ना, एक यूनिट दूसरे यूनिट के अधीन होगी, यहाँ पर अधीन है। अब अधीन होगी तो ये अपना आदेश चला सकती है, नहीं चला सकती, ऑर्डर भी चला सकती है डेफिनेटली, ठीक है। तो यहाँ पर और सबऑर्डिनेट अधीन है, इसका मतलब क्या है, वन लेवल गवर्नमेंट है। तो ऐसी चीजें जो वन लेवल गवर्नमेंट की तरफ इशारा करे वो सारी चीजें इसको प्रमोट। अब ठीक इन तीनों का अपोजिट हम करते हैं federalism में, ठीक है। अब देखो federalism में क्या हमें अपोजिट करना है कि यहाँ पर वन लेवल नहीं, at least two level, minimum two level. आप सोचोगे मैम आप कह रही हो कि हमारे यहाँ ट्राइफोल्ड गवर्नमेंट है, त्रिस्तरीय सरकार है, और इसके अलावा ये भी कह रही हो कि टू लेवल ऑफ गवर्नमेंट। तो यहाँ पर संघवाद का मतलब है कि कम से कम दो स्तरों पर तो सरकार हो और उनके बीच में शक्तियों का विभाजन हो, ठीक है। ये बात कह रहा है federalism, मैं नहीं कह रही हूं। और दूसरी बात है कि त्रिस्तरीय, हमने इसके रूप को पहले शुरुआत में तो हमने दो ही तरीके अपनाए थे। जब हमारा भारत जो है वह स्वतंत्र हुआ था तब हमने केवल दो स्तर पर सरकारों का विभाजन किया था, शक्तियों का विभाजन किया था। सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट हो गए, संशोधन हो गए, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है वह भी अब संवैधानिक हो गए। उसके बाद क्या हुआ कि फिर हमारा त्रिस्तरीय ये शब्द आ गया, ठीक है। तो एटलीस्ट टू लेवल पर गवर्नमेंट होगी, ऐसा federalism कहता है, federalism what कहता है। इसके अलावा देखो कि यहाँ पर कहा गया कि अधीन है बच्चों, यहाँ पर ना आप और सबऑर्डिनेट नहीं हो, ना ही आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि अपनी अपनी स्टेट के पास भी अपने पावर है, अपनी ऑटोनॉमी है, अपनी ऑटोनॉमी है, अपनी इंडिपेंडेंस है। दोनों जो गवर्नमेंट है वह कैसी होंगी बच्चों, एक तरह से इंडिपेंडेंट होंगी। और अगर हम आंसरेबल की बात करेंगे तो यहाँ पर आप जवाबदेह किसके लिए है, आप आंसरेबल है to the people, not for other unit, है ना। आप आप किसके, लोगों के लिए आप आंसरेबल हो, ना कि आप केंद्र के लिए आंसरेबल है स्टेट। क्लियर हुआ? तो ये था आपका संघवाद और आपका एकात्मक व्यवस्था। I hope आप सभी को समझ में आया होगा। क्लियर है? अब हम चलते हैं कुछ की फीचर्स पर कि आखिर अगर हम अपने संविधान की बात करें, ठीक है, अब हम चलेंगे अपने की फीचर्स पर कि अगर हम अपने संविधान की बात करते हैं तो उसके कौन से की फीचर्स हैं। यही बातें हैं, बस इसको थोड़ा सा हम और विस्तार देंगे। एक आध क्वेश्चन और पूछ लूं, चलो। Consider the following statement regarding feature of federalism. There are, uh, two और मोर टायर ऑफ गवर्नमेंट, एक या दो या दो से अधिक सरकारें।
स्तर पर सरकारें, सरकार के विभिन्न स्तर एक ही नागरिक को नियंत्रित करते हैं। अब लोग वही डेफिनेशन आ गई। कौन सी डेफिनेशन है, फिर से लिख दूं? हाँ, आप सोच रहे हो फिर से, अरे लिख दिया भाई, पहले इनकरेक्ट बताना है, नन ऑफ the above, क्योंकि दोनों ही बातें इसमें सही लिखी हुई हैं। ठीक है, अब देखो एक ही नागरिक समूह पर शासन कर रहे हैं, तो हमने जो सबसे फर्स्ट इसकी डेफिनेशन की बात की थी बच्चों, ये डेफिनेशन क्या है? Federalism is a system of government in which the same territory is controlled by two level of government. तो same territory and same citizens, same territory and govern the same citizens. ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है। चलो अब हम चलते हैं आगे और अब हम ये देखते हैं कि अगर हम इंडिया के कंटेक्स्ट में जब बात करते हैं तो आखिर क्या की फीचर्स हैं। ठीक है, कौन सी ऐसी विशेषताएं हैं जो कि हमें संघ, संघीय व्यवस्था बनी रहने देती है। भारत में संघीय व्यवस्था फीचर्स क्या है उसको देखो। अभी तक हमने बात की कि federalism जो है वह क्या है, व्हाट इज federalism, हो गया ना। चलो अब सेकंड हम बात करते हैं, यहाँ पर हमने टाइप्स की भी बात कर ली कि कौन-कौन से प्रकार होंगे, टाइप्स ऑफ federalism, ये भी हमारी बात हो गई। तीसरा हमने देखा कि एकात्मक और संघात्मक व्यवस्था, यूनिटरी एंड federalism जो है इसके बीच में डिफरेंस क्या है। अब चौथी बात हम पढ़ेंगे, वैसे मैं फीचर्स आपको बता चुकी हूं बट कुछ फीचर्स और सुनो, ठीक है। फीचर्स ऑफ federalism कि भारत में संघीय विशेषताएं कौन-कौन सी मौजूद है। हिंदी में यूनियन और फेडरेशन, फेडरेशन, अ, दोनों ही जो वर्ड है वह संघ, संघ के लिए यूज होते हैं, ठीक है। तो भारत में संघीय जो व्यवस्था है इसकी क्या विशेषताएं हैं, क्या की फीचर्स है, उसकी मैं बात करती हूँ, ठीक है। चलो तो यहाँ पर याद रखना, आप एक एक बात को बहुत ध्यान से सुनना है आप सभी को। देखो सबसे पहली बात क्या है, सबसे पहली बात जो है, भारत में कौन-कौन सी ऐसी विशेषताएं हैं जो कि इसे संघवाद बनाती हैं। सबसे पहले क्या है, टू और, अब एक साथ एक साथ हम सारी चीजों को कंपाइल करते हैं, टू और मोर लेवल ऑफ गवर्नमेंट, एक से अधिक स्तर पर सरकारों का होना। सेकंड है यहाँ पर, ठीक है, सेकंड है डिफरेंट टायर ऑफ गवर्नमेंट, अलग-अलग स्तर पर सरकारों का होना।
Different tiers of government. And याद रखना govern the same citizens, govern the एक ही नागरिक समूह पर शासन कर रही हैं, जो अभी क्वेश्चन में पूछा था, गवर्न द सेम। देखो इसी तरह से जब बच्चों कीवर्ड से याद रखोगे ना, अपने आप आपका जो प्रीलिम्स के क्वेश्चन है वह सही होने शुरू हो जाएंगे। और थर्ड है इसमें, ठीक है, थर्ड है इसमें कि इनका जो अधिकार क्षेत्र है ना वह स्पष्ट रूप से लिखा हो। अच्छा ये बताओ कि अगर दो से अधिक स्तर पर सरकारें हैं तो इनका अधिकार क्षेत्र क्या होगा? ठीक है, तो अधिकार क्षेत्र स्पष्ट रूप से कहीं तो लिखा होगा, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है अधिकार क्षेत्र जो है वह स्पष्ट हो, ज्यूरिडिक्शंस जो है इसको स्पेसिफाइड किया गया है, स्पेसिफाइड किया गया है in the constitutions, constitution not a constitutions, ठीक है। तो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे जो संविधान है उसमें स्पष्ट रूप से एक उसको लिखा गया है। अब ये तो तीन बातें हो गई। अब देखो यहाँ पर चौथी बात क्या है, फोर्थ है बच्चों कि संविधान के कुछ ऐसे मौलिक प्रावधान हमने निर्धारित कर लिए हैं जिसको हम चेंज नहीं कर सकते, और जिस, जिसको एक गवर्नमेंट तो बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकती कि अगर केंद्र सरकार सोच ले कि उसको राष्ट्रपति के निर्वाचन का जो तरीका है वो चेंज करना है, तो वो चेंज करने के लिए उसको आधे राज्यों से ज्यादा की जो सहमति है वह जरूर चाहिए होगी, है ना। तो यहाँ पर अधिकार क्षेत्र की जब हमने बात कर ली, इसके बाद क्या है चौथा जो है कि संविधान के अगर हम मौलिक प्रावधान की बात करें, जो मौलिक प्रावधान है ना, मौलिक प्रावधान को किसी एक स्तर की सरकार नहीं बदल सकती, किसी एक स्तर की सरकार नहीं बदल सकती, किसी एक स्तर की सरकार नहीं बदल सकती, ठीक है। जो हमारे फंडामेंटल प्रोविजन है, अभी फिर से समझा देती हूँ एक बार, ठीक है, जो हमारे फंडामेंटल प्रोविजन है can not be unilaterally change, can not be, can not be unilaterally change by one level of government, one level of government, ठीक है। तो ये बात हमारी हो गई। तो अभी तक हमने चार बातें समझी, एक, दो, तीन एंड चार, ठीक है। चलो अब हम आगे की चार बातें, पांच बातें और समझ, नहीं तीन बातें, तीन, सात है टोटल।
अब देखो, अब हम चलते हैं और कुछ और इंपॉर्टेंट ऐसी बातें हैं जिसको हम समझते हैं। तो देखो अगली जो बात है वह क्या है बच्चों, कि अगर मान लो किसी अधिकार क्षेत्र वैसे तो स्पष्ट है, लेकिन मान लो किसी तरह का फिर भी लड़ बैठे स्टेट, एक से ज्यादा स्टेट, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से एक से ज्यादा जो स्टेट है उनके बीच में किसी भी तरह का जो कॉन्फ्लिक्ट है वह ज्यूरिडिक्शन एरिया को लेकर हो जाता है, तब फिर क्या होगा? तो यहाँ पर याद रखना कि इसकी पांचवी विशेषता है कि लास्टली जो है ना वह कोर्ट बताएगा आपको, जो हमारा कोर्ट है ना वह इंटरप्रेट करेगा, अंतिम व्याख्या करता होगा। तभी तो इसकी जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है वह आवश्यक अनिवार्य होती है संघवाद में। जुडिशरी की इंडिपेंडेंस इसलिए अनिवार्य होती है क्योंकि अगर संविधान में अलग अलग अधिकार क्षेत्रों को लिखा है फिर भी किसी तरीके का विवाद हो जाता है तो यहाँ पर आवश्यक होता है कोई एक ऐसा स्वतंत्र जो सरकार का अंग है वह हो ताकि इस मुद्दे को निपटा सके, तभी तो संघीय व्यवस्था बनी रह सकती है। सो कोर्ट इंटरप्रेट, ठीक है, ये बताएगा कि जो पावर्स है वह क्या है, ठीक है, पावर्स ऑफ डिफरेंट लेवल। देखो कीवर्ड्स लिख रही हूँ बच्चों, सेंटेंस लिखते रहना। कोर्ट इंटरप्रेट करेगा, ठीक है, और यहाँ पर द हाईएस्ट कोर्ट जो है वह जो जो हमारा हाईएस्ट कोर्ट है, जो कि हमारा सुप्रीम कोर्ट है, ये अंपायर होगा, कौन आउट हुआ है कौन नहीं हुआ है, कहाँ पर फोर गया है सिक्स गया है, वो सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोर्ट के द्वारा इस बात को बताया जाएगा। अब देखो नेक्स्ट है इसमें, इसमें नेक्स्ट है, यहाँ पर तो हो गया कि निर्णायक की जो भूमिका है वह किसकी होगी, सुप्रीम कोर्ट की होगी। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट बच्चों, जिसमें की है छठा फाइनेंशियल ऑटोनॉमी। ये बताओ पैसों को लेकर विवाद नहीं हो सकता, राजस्व को लेकर विवाद नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है भाई, कितनी भी समझ हो, कितनी भी समझ हो, है ना, पैसा जो ना कराए। तो यहाँ पर क्या है बच्चों कि अगर हम राजस्व की बात करें तो राजस्व के मामले में पता है स्वायत्तता दी गई है अलग अलग, और ये स्वायत्तता कैसे सुनिश्चित की गई है, ये फाइनेंशियल जो ऑटोनॉमी, जो वित्तीय स्वायत्तता है वह कैसे सुनिश्चित, ऑटोनॉमी का मतलब है कि आपको पावर है उसके बारे में अधिकार लेने का, ऑटोनॉमी का क्या मतलब होगा ये इसके बारे में, और ये सुनिश्चित कैसे की जाएगी, तो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में अलग अलग जो आपके टैक्स है वह अलग से पहले ही मेंशन्ड है कि इन इन टैक्स जो है वह स्टेट गवर्नमेंट के होंगे, ये जो टेस्ट है ये जो टैक्स है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनेंशियल जो ऑटोनॉमी है बच्चों, राजस्व के अलग अलग जो सोर्स है वह तय कर दिए गए हैं। लिख लो हिंदी वाले हिंदी में, ठीक है, राजस्व के अलग अलग स्रोत तय किए गए, यानी वित्तीय स्वायत्तता, राजस्व या वित्तीय स्वायत्तता, source of revenue, source of revenue for each level, इसको स्पेसिफाई किया गया है।
जैसे ज्यूरिडिक्शन एरियाज स्पेसिफाइड किए गए थे ना, अधिकार क्षेत्र, ठीक वैसे ही फाइनेंशियल। तो यहाँ पर चार बातें ये हो गई है ना। पांचवी बात है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वह अंपायर होगा। छठवीं बात क्या हो गई कि फाइनेंशियल ऑटोनॉमी हो गई। और यहाँ पर जो आपका सातवां है कि सेवेंथ, सेवेंथ जो है वह लास्ट है और इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और सेवेंथ क्या कहता है, सेवन जो इसमें फीचर्स है federalism का बच्चों, ये बताता है कि इसके दो उद्देश्य है, ठीक है, इसके डुअल ऑब्जेक्ट्स है। federalism के जो है वह दोहरे उद्देश्य है। एक उद्देश्य तो है, फर्स्ट तो है इसमें कि सेफ गार्ड रहे, सुरक्षा रहे, इसलिए हम एक साथ हैं, ठीक है, सेफ गार्ड है ये, safeguard and promote integrity, unity, not integrity, promote unity, एकता को बढ़ाएगा, ठीक है, सेफ्टी को बढ़ाएगा। सेकंड है कि क्षेत्रीय विविधताओं का सम्मान होगा। सेकंड क्या है इसमें कि जो क्षेत्रीय विविधताएं हैं ना उनका सम्मान होगा इसमें, accommodate regional diversity, accommodate regional diversity. Hindi में लिखो कि इसके दोहरे उद्देश्य है, ठीक है, इसके क्या है, दोहरे उद्देश्य है। एक तो है राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देना और एक सुरक्षा का ध्यान रखना, और दूसरा है जो क्षेत्रीय विविधताएं हैं उनका सम्मान करना। तो अब सात बातें हो गई, ठीक है, सातों एक साथ याद कर लो अब जल्दी से, कि अब फिर से मैं एक बार बता देती हूँ कि कौन कौन से फीचर्स है, रीडिंग वीडिंग नहीं करवाऊंगी अभी, ठीक है, इसको इसको मैंने बहुत स्पष्ट तरीके से बता दिया, अब कोई रीडिंग नहीं। पहली बात थी कि एक से ज्यादा स्तर पर सरकारों का होना, ठीक है, यहाँ पर ये हमारी संघीय व्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषता है। फिर सेकंड हमने देखा कि अलग-अलग स्तर की जो सरकारें हैं वह वह एक ही नागरिक समूह पर काम कर रही हैं, ठीक है, वह एक ही नागरिक समूह पर शासन कर रही हैं। कानून बनाने, कर वसूलने और प्रशासन का उनका जो अधिकार क्षेत्र है वह अलग-अलग है, उनका ज्यूरिडिक्शन जो एरिया है वह डिफरेंट डिफरेंट है। फिर हमने देखा कि भाई अधिकार क्षेत्र स्पष्ट रूप से वर्णित, वर्णन, वर्णन किया गया है, तो संविधान में हर स्तर के अस्तित्व की और जो गारंटी है वो वह दी गई है। फिर फोर्थ हमने देखा कि कोई भी ऐसा फंडामेंटल प्रोविजन नहीं होगा जिस पर केवल एक ही स्तर की जो सरकार है वह डिसीजन ले ले, ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी एक तरह से एज अ सेफगार्ड यूज किया गया। इसके बाद क्या है कि अदालत जो है वह संविधान में विभिन्न स्तर पर क्या-क्या उनके अधिकार क्षेत्र होंगे उसकी व्याख्या करने के लिए एज अ अंपायर होंगे। तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय जो है वह निर्णायक की भूमिका तय करेगा। हिंदी में यही वर्ड लिख लेना, ठीक है, कि यहाँ पर सम, जो आपका सुप्रीम कोर्ट है वह निर्णायक की भूमिका अदा करेगा federalism में। और नेक्स्ट है हमारा कि वित्तीय स्वायत्तता होगी, तो इसमें राजस्व के जो स्रोत है वह अलग-अलग होंगे, ठीक है। याद रखना इस चीज को कि विभिन्न स्तर पर की जो सरकार है उनके लिए अलग-अलग स्रोत निश्चित कर लिए गए हैं। और फिर लास्ट है कि दोहरा उद्देश्य होगा, एक तो है कि देश की एकता और अखंडता को कैसे बढ़ाना, बढ़ावा देना है, दोहरे उद्देश्य, और दूसरा है कि क्षेत्रीय स्वायत्तता को कैसे प्रमोट करना है। हो गया, की फीचर्स हो गए। चलो अब हम आगे बात करेंगे, छोटी सी बात और है एक, कि जब हम इंडिया में इस चीज को हमें समझ तो लिए ये विशेषता है, इसको अप्लाई कैसे किया गया है, कैसे अप्लाई किया गया है, इसको जानो। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लो इसका, बहुत मेहनती हो, बाद में लिखोगे ना, पता है मुझे। चलो चलो अब हम आगे चलते हैं बच्चों, कि अगर हम डिफरेंट रूट्स की देखें कि किस तरीके से इसको फॉर्म किया गया है, लेकिन उसके पहले एक आध क्वेश्चन पूछ लूं क्या मैं? चलो ठीक है, एक आध क्वेश्चन हो जाए। Question number five, which of the following is incorrect about feature of federalism? Incorrect क्या है? संविधान स्वयं सरकार के प्रत्येक स्तर का जो अधिकार क्षेत्र में परिभाषित करता है। संविधान के मौलिक प्रावधानों को एक स्तर की सरकार एक तरफा नहीं बदल सकती। अदालत के पास सरकार के विभिन्न स्तरों की शक्तियों की व्याख्या का अधिकार है। ठीक है, सरकार के प्रत्येक स्तर के लिए राजस्व के स्रोत समय समय पर सरकार के विभिन्न स्तरों के द्वारा तय किए जाते हैं। यही तो लड़ाई हो जाएगी, यही बस यही यही इसी मुद्दे पर झगड़ जाना है आपस में, इसी मुद्दे पर जो विवाद है वह हो जाएंगे। ठीक है, कि क्या है कि अगर सरकार के लिए बार बार आप रेवेन्यू के जो है वह टाइम टू टाइम चेंज कैसे करोगे, और ठीक है, और से और और भी कई तरीके होते हैं कि आप टैक्स रेट या फिर बाकी सारी चीजें जीएसटी आ रहा है, वो सारा एक सिस्टम है। लेकिन आप सोचो कि टाइम टू टाइम आप अलग अलग चीजें निर्धारित करो कि आज से ये ये वसूलेगा, ये वसूलेगा, ये सारी चीजें जो है वह बहुत ज्यादा हौच-पौच हो जाएंगी। तो जो फोर्थ है वह इसमें गलत होगा, बाकी सारी चीजों को हम समझ चुके हैं, बाकी सारी बातें एकदम सही हैं। ठीक है, चलो आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछती हूँ मैं आपसे regarding holding together federation, consider the following statement. ठीक है, होल्डिंग टुगेदर की बात हो रही है, ध्यान रखना। मैंने आपको दो तरीके बताए थे शुरुआत में कि दो तरीके से है, एक तो है होल्डिंग टुगेदर, एक है कमिंग टुगेदर। फेडरेशन के और कौन से दो तरीके थे? कौन से दो तरीके थे? होल्डिंग टुगेदर था, याद आ रहा है फेडरेशन के टाइप्स में? पढ़ाऊंगी नहीं, यही क्वेश्चन के माध्यम से बता दे रही हूँ। फेडरेशन के टाइप्स में हमने दो तरह के जो फेडरेशन है वह देखे थे, एक जिसका कि उदाहरण यूएसए, अमेरिका है ना, एंड स्विट्जरलैंड है, जिसमें कि कमिंग टुगेदर एक साथ ही आ गए थे कि चलो एक बड़ी यूनिट बनाते हैं, कमिंग टुगेदर। एंड सेकंड हमने इसमें क्या देखा था, होल्डिंग टुगेदर, होल्ड करके रखना।
होल्डिंग टुगेदर federalism, जिसका कि उदाहरण है इंडिया, बेल्जियम, स्पेन, ठीक है। आंतरिक विविधता को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर क्या पूछा है, होल्डिंग टुगेदर पूछा है, इंडिया वाला पूछा है। Different constituent unit of the federation have unequal power. संघ के विभिन्न घटक इकाइयों के बीच में असमान शक्तियां हैं, असमान, एकात्मक में इक्वल पावर थे। There can be some constituent unit has special power. कुछ घटक इकाई ऐसी हो सकती है जिनके पास विशेष शक्तियां हैं। एक मजबूत संघीय सरकार की विशेषताओं को दर्शाता है। क्या होना चाहिए इसमें आंसर? सारी चीजें बता सकती हूँ, मतलब बता चुकी हूँ, लेकिन इसका आंसर नहीं बताऊंगी। इसका आंसर क्यों नहीं बताऊंगी? क्योंकि ये खुद बताओगे आप सभी। अब हम आते हैं कि what make India a federal country. आखिर ऐसी कौन सी बातें थी जिन्होंने इंडिया को एज अ फेडरल जो कंट्री है वह बनाया। कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन लिखवाती हूँ, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट ही लिखवाऊंगी, बाकी चीजें जो है वह हम इससे समझेंगे। क्वेश्चन सिक्स का आंसर बताओ जल्दी से, कमेंट करो। देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि अगर हम इंडिया के फेडरल स्ट्रक्चर को देखें, what makes India a federal country? Article one याद कर लो जल्दी से, क्या लिखवाया था आर्टिकल वन में, भूलना मत, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई आज की क्लास, बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल वन क्या कहता है? India that is Bharat shall be union of state, shall be union of state. India अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा, इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा, ऐसा हमारा आर्टिकल वन कहता है। और याद रखना कि हमने यूनियन वर्ड की बात की है, हमने फेडरेशन सिस्टम को जरूर अपनाया है, लेकिन जो फेडरेशन वर्ड है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, फेडरेशन वर्ड नहीं है, यूनियन वर्ड लिखा हुआ है। याद रहेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। हालांकि India union is a based on the principle of the federation, तो हमने फेडरेशन के जो प्रिंसिपल्स हैं उसको अपनाया, बट इस वर्ड को नहीं अपनाया। इस वर्ड के पीछे ठीक वही कारण था, holding holding together federation and coming together federation, ठीक है। कमिंग टुगेदर का एग्जाम्पल आपका यूएस हो गया एंड होल्डिंग का एग्जाम्पल इंडिया। सो यहाँ पर आर्टिकल वन हो गया। इसके बाद देखो बच्चों कि हमने इसकी विशेषताएं जो सेवन फीचर्स है वह हमने देखे।
इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो जो इसके वो सेवन फीचर्स थे वो भी यहाँ पर आ गए कि हमने इन फीचर्स के द्वारा जो है वह आ, इंडिया का जो फेडरल स्ट्रक्चर है, संघीय व्यवस्था है, उसको बनाए रखा है। तो पहली बात तो आपकी आर्टिकल वन हो गई, दूसरी बात आपकी ये जो सातों विशेषताएं हैं वो सारी यहाँ पर भी आपकी आ गई, ठीक है। वो सारी विशेषताएं जो संघीय विशेषताएं थी एक एक करके यहाँ पर लिख लेना। इसके अलावा देखो एक और बात कि हमने जाना कि हमारे यहाँ एक से अधिक स्तर पर सरकारें हैं। अब आपको अगर क्लियर हो गया होगा तो सारी चीजें रिपीट लग रही होंगी, और अगर क्लियर नहीं हुआ होगा तो रिपीट नहीं लग रही होंगी। तो बच्चों यहाँ पर हमारा यूनियन गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है। चलो इस चीज को दूसरे तरीके से बताती हूँ ताकि आपकी लिस्ट भी कवर हो जाए। अब देखो यहाँ पर हमने ये ये तो आपको बात पता है कि हमारे two level of government at least है, उसके बाद हमारे यहाँ थ्री लोकल तीसरा स्तर भी जुड़ गया, तो central government, state government and local self government. इसके अलावा क्या हुआ बच्चों कि हमने जो सब्जेक्ट थे ना, जैसे हमने ज्यूरिडिक्शन एरिया निर्धारित किया था ना, अधिकार क्षेत्र, तो यहाँ पर हमने क्या किया कि अलग अलग जो अधिकार, अलग अलग जो सब्जेक्ट है वह तैयार कर लिए, ठीक है। तो हमने अलग अलग तैयार कैसे किए, हमने तीन सूचियों में डिवाइड किया। एक तो था आपका संघ सूची, यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट यानी ऐसी लिस्ट जिस पर जो भी सब्जेक्ट लिखे होंगे वो सभी केंद्र सरकार के हाथ में होंगे और केंद्र को इन पर नियम बनाने का अधिकार है, ठीक है। इस पर रूल कौन बनाएगा, यूनियन गवर्नमेंट। सेकंड आप देखोगे कि कुछ ऐसी बातें थी, ठीक है, जो कि आपके स्टेट गवर्नमेंट में लिखी थी, स्टेट गवर्नमेंट के ज्यूरिडिक्शन एरिया में थी, तो इसे हमने स्टेट लिस्ट कह दिया, राज्य सूची कह दिया, और इसमें नियम बनाने का जो अधिकार है वह स्टेट को होगा। और तीसरा जो है बच्चों, केंद्र और राज्य दोनों मिलकर जिस सूची पर नियम बना सकते हैं, central and as well as state, ठीक है, तो दोनों ही जिस पर मिलकर नियम बना सकते हैं ऐसे सब्जेक्ट को कॉन्करेंट लिस्ट में रखा। कहां से लिया है ये हमने लिस्ट वाला, समवर्ती सूची कहा जाता है इसको। जैसे कि अभी चल रहा ना कि हेल्थ को समवर्ती सूची में रखा गया, हेल्थ अभी स्टेट लिस्ट का विषय है। अब आगे देखो कि संघ सूची में हमने किन विषयों को रखा और क्यों रखा। तो देखो बच्चों की जो भी हमारे संघ सूची में हमने उन विषयों को रखा जो हमारे नेशनल हित के थे, ठीक है, सब्जेक्ट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट। हमने इन्हें स्टेट में क्यों नहीं रखा, क्योंकि ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट के सब्जेक्ट थे, subject of national interest. For example जैसे कि हम डिफेंस की बात करें, प्रतिरक्षा, ये हम एक राज्य को नहीं सौंप सकते। विदेशी मामले, ठीक है, फॉरेन अफेयर्स, विदेशी जो मुद्दे हैं वो भी हमारे संघ सूची का विषय है। बैंकिंग, करेंसी, वित्त संबंधित जो बातें हैं ये हमारी संघ सूची का विषय हो गए। और क्यों हमने इसको रखा? क्योंकि ये जो नेशनल इंटरेस्ट थे बच्चों, they are include in this list because we need a uniform policy on these matters. ठीक है, because we need a uniform policy, because we need a uniform policy, क्योंकि हमें इसके लिए एक ही पॉलिसी चाहिए होती है प्रतिरक्षा के लिए, विदेश के लिए, करेंसी के लिए एंड भी और भी काफी सारे इशू जो इसमें शामिल हैं। अब सेकंड हम बात करते हैं कि हमने क्या किया कि कुछ ऐसे भी सब्जेक्ट थे कि जो स्टेट को देने में बुराई नहीं थी, जो कि सब्जेक्ट थे स्टेट के एंड लोकल गवर्नमेंट के, उसको हमने इसमें रखा। For example police, for example trade, for example commerce, वाणिज्य, for example agriculture and agriculture and irrigation, सिंचाई। तो कृषि किसका विषय हो गया? राज्य का विषय हो गया। व्यापार वाणिज्य किसका विषय हो गया? राज्य का विषय हो गया। तो ये जो सब्जेक्ट थे इस पर नियम बनाने का अधिकार राज्यों को था, इसलिए इसको राज्य सूची में जो है वह डाला गया। अब तीसरी जो सूची है बच्चों, जिसको कि हम कह रहे हैं कॉन्करेंट लिस्ट, आपको पता है ये सूची क्या है? कॉन्करेंट लिस्ट का मतलब है जिस पर सेंट्रल एंड स्टेट दोनों को अथॉरिटी हो, लेकिन अगर किसी तरह की प्रॉब्लम होती है तब फिर कौन नियम बनाएगा? केंद्र सरकार के जो नियम है वह ज्यादा प्रभावी होंगे। इसको कॉन्करेंट लिस्ट कहा गया। Union as well as the state government can make law. ठीक है, अब जैसे इस पे आ गया फॉरेस्ट, जंगल, फॉरेस्ट किस लिस्ट में आए? कॉन्करेंट में आया। ट्रेड यूनियंस, याद रखना ट्रेड एंड कॉमर्स स्टेट में है, लेकिन अगर हम मजदूर संघ वाली बात कर लें, ठीक है, व्यापार संघ वाली बात कर लें, ट्रेड यूनियंस, मैरिज, मैम सही मुद्दा उठाया है ना, यही आ रहा होगा मन में। एडॉप्शन, अगर गोद लेना है या फिर उत्तराधिकार के जो विषय है, सक्सेशन, हिंदू उत्तराधिकार पढ़ा है ना हमने, तो ये सारे जो सब्जेक्ट है बच्चों, इस पर law कौन बना सकता है? Central government and as well as state government जो है वह कैन मेक law, जो भी कॉन्करेंट लिस्ट में विषय है। समझ में आया? तीन लिस्ट कौन कौन सी है, फिर से ध्यान से सुनो बच्चों। तीन सूची बांटी गई है, ठीक है, एक तो है आपका यूनियन, एक तो है आपका स्टेट, एक तो है आपका कंकरेंट लिस्ट। संघ सूची में ऐसे विषयों को रखा जिसपे हमें यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए होती है, जैसे कि प्रतिरक्षा पर, फॉरेन अफेयर्स पर, बैंकिंग करेंसी, करेंसी पर।
साथ ही स्टेट लिस्ट में हमने ऐसे विषयों को रखा है जिसमें राज्य जो है वह अपने यहाँ व्यवस्थाएं बना सके, जो कि लोकल मुद्दे और भी महत्वपूर्ण हो, इन सभी विषयों को राज्य सूची में रखा। कॉन्करेंट लिस्ट में ऐसे विषय आएंगे जिसपे केंद्र और राज्य दोनों नियम बना सकता है, जैसे कि शादी विवाह, अडॉप्शन, ठीक है, अडॉप्ट करना चाइल्ड को, एंड सक्सेशन, उत्तराधिकार देना, ठीक है। और इसके अलावा जंगल या फिर ट्रेड यूनियन के जो सब्जेक्ट है वो आपके कॉन्करेंट लिस्ट में आ गए। रिसेंटली जो मुद्दा चल रहा है वो क्या है आपका, हेल्थ वाला, कि हेल्थ जो है वह स्टेट का है, लेकिन हम उसको अगर कॉन्करेंट लिस्ट में शामिल करेंगे तो उसके लिए ज्यादा बेनिफिट है। आई बात समझ में? अच्छा एक बात और सुनो, एक बात और सुनो, आपने अवशिष्ट शक्तियां सुनी है? इतना तो भाई पॉसिबल नहीं है ना कि सारी चीजें ही इसमें लिख दी गई हों। अब आता है एक नया मुद्दा जिसको हम कहेंगे, अब कुछ ऐसे विषय थे बच्चों जो कि बच गए। जल्दी से बता दो मुझे कि अवशिष्ट शक्तियां जो है वह किसके पास है। चलो ये मैं बता देती हूँ, आर्टिकल आप बता देना। तो कुछ ऐसी शक्तियां थी, ठीक है, कुछ ऐसे सब्जेक्ट थे जो कि कहीं नहीं लिखे गए थे, रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स। तो ये जो बचे हुए सब्जेक्ट थे, बाकी विषय थे, इनको एक जगह भी रख दिया गया फिर कि भाई चलो ठीक है, हमारे यहाँ जो केंद्र सरकार है उसके पास ये अवशिष्ट शक्तियां हैं, वो इस पर निर्णय बनाएगी, एक आर्टिकल है अवशिष्ट शक्तियां, ठीक है। तो इन तीन के अलावा जो बच गया उसको हमने अवशिष्ट शक्तियों में डाल दिया। आपने सुना होगा अवशिष्ट शक्ति, आपने सुना है रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स, ठीक है, क्लियर। अब देखो आगे मैं एक और बात आपसे बता, एक और बात आपको बताती हूँ जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि बच्चों हमने ये तो यहाँ पर देख लिया कि इंडिया में जब हम फेडरल स्ट्रक्चर में बात करते हैं, ठीक है, तो ये सारी जो चीजें हैं वह इसमें आएंगी। लेकिन इसके अलावा एक बात बताओ कि अगर विवाद होता है तो न्यायपालिका जो है, सुप्रीम कोर्ट जो है वह यहाँ पर अंपायर की भूमिका में है, तो वो उस मुद्दे को सुलझाएगी। इसके अलावा मान लो कि अगर किसी तरह के जो स्टेट लिस्ट के विषय होंगे, मान लो इसमें फेरबदल करना हुआ, तब क्या केवल अकेले सेंट्रल गवर्नमेंट कर लेगी या स्टेट गवर्नमेंट भी करेगी? तो याद रखना कि अगर कोई भी, चूंकि आपने बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट सुना है, अब चेंज देखो कि अगर मान लो आपको फेडरल स्ट्रक्चर में कोई चेंज करना है तब वह कैसे होगा। फेडरल स्ट्रक्चर में अगर आपको कोई चेंज करना है तो वह कैसे होगा। देखो आपने बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट सुना है, बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट पहले हम चर्चा कर चुके हैं। बेसिक स्ट्रक्चर यानी कॉन्स्टिट्यूशंस के ऐसे इंपॉर्टेंट पिलर जैसे कि इंडिपेंडेंस, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस, जैसे कि फंडामेंटल राइट, जैसे कि डीपीएसपी। तो ये सारी जो बातें हैं वह हमारा बेसिक स्ट्रक्चर हो गए और इसमें आसानी से परिवर्तन नहीं किया जाता। और आपको याद रखना है कि जो फेडरल है ना हमारा, ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है।
तो एक क्वेश्चन तो यही हो गया कि क्या यह, क्या जो हमारी संघात्मक शासन व्यवस्था है, जो फेडरल गवर्नमेंट सिस्टम है, क्या ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है? और अगर ये बेस, यस है, पहली बात यस है, ठीक है, है। और अगर ये पार्ट है तो अब क्या इसमें आसानी से चेंज हो सकता है? नहीं हो सकता। तो अगर इसमें चेंज करना हो तब कैसे चेंज होगा, तब कैसे चेंज होगा? तो याद रखना कि सत्ता की जो साझेदारी हमने की है ना विभिन्न राज्यों के साथ, तो जो शेयरिंग ऑफ पावर है, जो सत्ता की साझेदारी है, शेयरिंग ऑफ पावर है, चूंकि ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, चूंकि ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, इसलिए अगर इसमें चेंज करना है तो पार्लियामेंट जो है वह टू थर्ड मेजोरिटी से ये काम करेगी। ठीक है, याद रखना कि जो पार्लियामेंट है दो तिहाई बहुमत से, विशेष बहुमत की आवश्यकता इसमें होती है, और उसी के साथ साथ इसी के साथ साथ इसको रेक्टिफाई करे आधे से ज्यादा राज्य, rectify at least half of total states. इसमें कंसेंट या सहमति चाहिए होती है आधे से ज्यादा राज्यों की, तभी जाके आप कोई भी ऐसा जो चेंज है वह कर सकते हैं जिससे कि हमारा फेडरल स्ट्रक्चर जो है वह चेंज होता हो। ठीक है, तो देखो फेडरल स्ट्रक्चर का जो चेंज है वह क्या है, याद याद हो गया कि चूंकि ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है तो इसमें अगर चेंज होगा तो वह केवल इसी तरीके से हो जाएगा। क्या केवल इससे नहीं, हाफ ऑफ टोटल जो स्टेट्स है, आधे से राज्यों के आधे से ज्यादा जो राज्य है उनकी एटलीस्ट जो सहमति है वह चाहिए होगी, तभी जाके आप इसमें चेंज कर सकते हो। ठीक है, अब मैं आपके लिए एक क्वेश्चन पूछती हूँ कि हमारे यहाँ एक एक तिथि है, एक डेट है फर्स्ट जुलाई 2017, और ये जो डेट है इसको हमारा जो जीएसटी है वह पारित हुआ, लागू हुआ। तो अच्छा ये बताओ कि जब हम बच्चों जीएसटी की बात करेंगे, ठीक है, जो आपका good and service tax, direct है इनडायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, बहुत सारे जो टैक्स है उसको मिलाकर एक कर दिया। अगर हमने बहुत सारे टैक्स आपस में मिला के एक कर दिए तो क्या काफी सारे जो स्टेट है उसका रेवेन्यू वगैरह का कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हुआ होगा, वो कैसे कंपनसेट होगा? तो अब ये बताओ कि जीएसटी जो है वह किस बहुमत से किस तरीके से पारित हुआ होगा, ये आपको बताना है कमेंट करके। क्या ये केवल टू थर्ड मेजोरिटी से, क्या केवल सामान्य जनरल केवल सामान्य बहुमत से पारित हो गए, या फिर आधे से ज्यादा राज्यों की भी सहमति लगी? कमेंट करो। चलो अब हम आगे चलते हैं और अब हम देखेंगे यूनियन लिस्ट की बात कर ली, स्टेट लिस्ट की बात कर ली, कॉन्करेंट लिस्ट की बात कर ली। ठीक है, अब मैं आपसे लिस्ट के बारे में एक आध क्वेश्चन पूछ लूं, बताएंगे आप सभी? चलो इस क्वेश्चन को बता दो जल्दी से कि अगर हम कॉन्करेंट लिस्ट की बात करें तो इसमें commerce, forest, education, marriage, adoption and succession. सबसे फर्स्ट तो कॉन्करेंट यानी जो समवर्ती सूची है उसके कौन से विषय हैं ये आपको बताना है। तो समवर्ती सूची का मतलब क्या होगा कि इसमें कौन-कौन जो है वह <clears throat> निर्णय ले सकते हैं, तो यूनियन एंड स्टेट दोनों के द्वारा, union as well as state government can make law. तो इसमें जो भी विषय शामिल है उस पर केंद्र और राज्य दोनों सहमति दोनों बना सकते हैं, लेकिन अगर किसी तरह का कंफ्लिक्ट होता है तो जो केंद्र सरकार का जो पक्ष है ये ज्यादा मजबूत होगा। तो इसमें आपका शामिल है डेफिनेटली फॉरेस्ट जो है वह शामिल है। इसके अलावा हमने मैरिज की भी बात की, एडॉप्शन एंड सक्सेशन की भी बात की, ठीक है। कॉमर्स की अगर हम बात करेंगे, ट्रेड एंड कॉमर्स किसका विषय था? स्टेट लिस्ट का था ना, स्टेट लिस्ट का था। एंड स्टेट लिस्ट पर नियम बनाने का अधिकार किसको है? राज्यों को भी है, राज्यों को ही है, भी नहीं ही है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम वन को हटा पाए तब हमारा आंसर आ जाता है ऑप्शन नंबर सी, और यही सही आंसर है। एजुकेशन भी आप इसी के अंतर्गत लिखेंगे। एक और सेम क्वेश्चन अब आपको बताना है, इस तरह के क्वेश्चन यूपीएससी पूछ चुका है, याद रखना। काफी बच्चे पूछते हैं मैम किस तरह के क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है, तो ऐसे ही पूछता है, यूपीएससी ऐसे क्वेश्चंस पूछ चुका है। चलिए बताइए जल्दी से, trade, agriculture, irrigation, trade union and commerce. हमने देखा था कि अच्छा अभी तो हमने जाना कि स्टेट लिस्ट में जो है वह आएगा। ट्रेड यूनियन की जब हमने बात की थी तब क्या जा रहा था कि जी ये जो है ये, ये कॉन्करेंट लिस्ट में आएगा। हम यहाँ से फोर हटा पा रहे हैं क्या? हटा तो पा रहे हैं लेकिन फिर भी हम दो में फंस गए। तो अब फाइव को देखो, कॉमर्स, कॉमर्स क्या इसमें आएगा? डेफिनेटली आएगा, ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा, ठीक है। हुआ क्लियर? चलो अब एक और क्वेश्चन का आंसर बताओ। In case of in, in case in case of a clash between the law made by the center and the state on the subject in the concurrent list, समवर्ती सूची में अगर किसी तरह का कोई विवाद होगा तो फिर क्या होगा? स्टेट लॉ जो है वह प्रिवेल होंगे, ये प्रबल होगा जो राज्य ने कानून बनाया, सेंट्रल लॉ जो है वह प्रिवेल होगा। क्या बताया मैंने आपको? यही तो बताया ना कि जो सेंट्रल के द्वारा जो कानून बनाए गए हैं, केंद्रीय जो कानून है, ये ज्यादा प्रबल होंगे और यही लागू होंगे। चलो एक और क्वेश्चन बताओ, who has jurisdiction over a residuary subject, यानी अवशिष्ट या फिर जो बची हुई शक्तियां हैं, जो बचे हुए विषय हैं, बची हुई शक्तियां, उसे ही क्या कह दिया? अवशिष्ट कह दिया।
ठीक है, शब्दावली है ना, अपनी अपनी बची हुई शक्तियां नहीं लिख सकते तो अवशिष्ट पावर हो गए। Not include in many subject of any subject list. अगर ये कहीं पर नहीं लिखे गए हैं तो ये किसका विषय माने जाएंगे? ये यूनियन गवर्नमेंट का होंगे। ठीक है, ये किसका होंगे बच्चों? यूनियन गवर्नमेंट का होंगे। इसके अलावा देखो दो क्वेश्चन और हैं। एक क्वेश्चन है आपका, in Indian federation some state enjoy special status regarding the constitution. देखो इस क्वेश्चन को हम छोड़ सकते हैं क्योंकि अब आपको पता होगा कि जो 371 है ये हट चुका है और जम्मू कश्मीर जो है वह इसका इंडिया का पार्ट है। ठीक है, और यहाँ पर आप किस तरह से उसको स्पेशल स्टेटस को हटा के दो यूटीज में डिवाइड कर दिया गया, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर अपनी विधानसभा होगी, हाई कोर्ट होगी, ठीक है, लद्दाख का जुरिडिक्शन एरिया वही होगा। क्लियर? अब हम चलते हैं इस क्वेश्चन को, चलो मैं हटा ही देती हूँ because of इसकी जरूरत नहीं है अब हमें। अब हम चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका, consider the following statement about power sharing between union and state government. और यहाँ पर आपको बताना है, दो आपके पास स्टेटमेंट है। फर्स्ट आपसे कहता है the sharing of power between the union government and the state government is basic structure of the constitution. क्या बच्चों ये बेसिक स्ट्रक्चर है? एंड नेक्स्ट इसमें कहा जा रहा था parliament can not be change power sharing arrange of constitution. Incorrect आपको बताना है। फर्स्ट तो बिल्कुल सही लिखा है, अभी जस्ट हमने बात की है ना कि संविधान का ये मूल ढांचा है डेफिनेटली। और लास्ट में ये क्या पार्लियामेंट जो है वह चेंज नहीं कर सकती है भाई, बट चेंज कैसे करेगी? टू थर्ड मेजोरिटी, दो तिहाई बहुमत, एंड इसके साथ plus at least half of state government, half of states जो है इनकी कंसेंट से, इनकी सहमति से, आधे से ज्यादा राज्य और दो तिहाई बहुमत के द्वारा ही आप चेंज कर सकते हो। तो जो सेकंड है ये इनकरेक्ट हो गया। व्यवस्था में परिवर्तन तो हो सकता है, लेकिन कैसे हो सकता है? इसमें तो लिखा है नहीं हो सकता। अरे भाई हो सकता है, but two third government, half half of the state. आगे समझ में क्वेश्चंस हमारे सारे हो गए, ठीक है। अच्छा एक दो क्वेश्चंस और बचे हैं, चलो इस क्वेश्चन को भी देखो। Consider the following regarding constitutional provision about Indian federations. अब देखो अगर क्वेश्चन आ गया कि भारत की व्यवस्थाएं कैसी हैं या फिर अमेरिका से कैसे अलग है, वो सारी चीजें आपको मेंस में लिखनी होती हैं। तो अगर यहाँ पर हमने सारी बातें पढ़ ली, आप आसानी से लिख पाओगे, है ना। तो यहाँ पर देखो constitution declare India as a federation of state. अब देखो हिंदी में आपको बच्चों, अब अब मैं आपको एक ऐसी बात बताने जा रही हूँ, सोच लो कि ये जो है आपका यूपीएससी का पेपर है, क्योंकि इसमें ठीक वही गलती है ट्रांसलेशन में जो कि यूपीएससी करता है। अब देखो क्या हो, क्या हो गया इसमें। अगर आप इससे देखोगे तो ये आपको सही लगेगा कि भारत राज्यों का संघ है। तो क्या लिखा होता है आपके यूपीएससी में, स्पेशली मैं हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए बता रही हूँ, बच्चों की जो हिंदी माध्यम से पेपर देते हैं वो इस गलती को देख पाते होंगे जो कि आपको इसमें दिख रही है। जब मैंने केवल हिंदी में पेपर देखा तो ये हिंदी में मैंने क्वेश्चंस देखे तो मुझे सही लगे, लेकिन जब मैंने English में इस वर्ड को पढ़ा मैंने कि नहीं आंसर तो कुछ और था। फिर मुझे पता चला कि अच्छा ठीक वही प्रॉब्लम हो गई। तो यहाँ पर क्या लिखा है आप देखो, ये आपको सही लगेगा लेकिन ये गलत है।
क्योंकि इसका English ट्रांसलेशन आपको देखना है, यहाँ पर फेडरेशन लिखा है तो हमारे फेडरेशन या India that is Bharat shall be union of state, shall be, चूँकि यूनियन फेडरेशन दोनों के लिए हिंदी वर्ड क्या है, फेडरेशन की बात करें एंड यूनियन की बात करें, दोनों के लिए एक ही वर्ड है संघ। तो यहाँ पर क्या लिखा है, संघ लिखा है, लेकिन ये गलत है क्योंकि इसका English टर्म आपको देखना है। ठीक है, समझ पाओगे इतनी बात। Original constitution provide three tier state of government, गलत है। मूल संविधान में दो बात की गई थी, दो टायर की government, central government, state government. तिहत्तर चौहत्तर संविधान संशोधन के बाद हमने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को जो है वह जोड़ा इसमें, और इस तरीके से हमारे पास वन टू एंड थ्री हो गया। तो इस तरीके से करेक्ट आपको बताना है, सो नन ऑफ the above, कोई भी करेक्ट नहीं है, लेकिन आपको ये करेक्ट लग सकता है अगर केवल हिंदी पढ़ोगे तो। English पढ़ लो ना थोड़ी सी, क्योंकि यहाँ पर इस तरह के जो क्वेश्चंस है वो आपको बच्चों ऐसे ही सॉल्व करने होंगे, है ना। थोड़ा सा अगर एटलीस्ट आपको जब कंफ्यूजन हो और ना भी हो तो इस तरह सबकी ही English नहीं देखना, बट आपको इस तरह के जब वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं उसकी आपको जरूर देख लेनी है आपको English. ठीक है, क्लियर हुआ? दोनों गलत है, क्यों गलत है समझ में आ गया ना। चलो एक क्वेश्चन का आंसर और बताओगे क्या? The constitution of India itself, क्या है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, क्या क्या कहा गया इसमें? Divided power between centre state in three list, तीन लिस्ट में बांटा गया है ना, यूनियन, स्टेट एंड कॉन्करेंट। ठीक है, divided power between centre state in two list, केंद्र और राज्यों के बीच में दो सूचियों के बीच में शक्तियों का विभाजन है। Listed the power of the state and left the undefined power to the state. अब देखो राज्यों की जो शक्तियाँ हैं उसे सूचीबद्ध किया और राज्यों को आप ऐसी शक्तियाँ जो कि लिखी नहीं, अनडिफाइंड पावर वो स्टेट के पास है, ये तो गलत है। Specify the power of the state and left the residuary power with the centre, केंद्र के लिए अवशिष्ट शक्तियों को छोड़ दिया, ये बात सही है। ऑप्शन नंबर सी जो है वह वह यह इसमें गलत है। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो सी है बच्चों ये इसमें गलत है, इस बात को आपको याद रखना है। लेकिन इसके अलावा यहाँ से ये पूछा कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो इसमें क्या व्यवस्था की गई है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए व्यवस्था की गई है कि इसमें जो पावर्स है वह तीन लिस्ट के बीच में डिवाइड किए गए हैं। ठीक है, ये तो गलत हो गया, divided power between centre state two list, two नहीं तीन है, एक कंकरेंट लिस्ट भी आपका, तो ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। ठीक है, और यहाँ पर अवशिष्ट शक्तियाँ हैं, ये बात सही है, लेकिन संविधान में ज्यादा सही बात क्या कही गई है, पावर्स को डिवाइड किया गया है। ठीक है, चलिए तो इस तरीके से अब देखो नेक्स्ट जो आपका है कि हमने जो थ्री टायर डेमोक्रेसी अपनाई, इसको लिखवा नहीं रही हूँ, सिर्फ सुन लो क्योंकि हम स्पेशली लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात कर चुके हैं। तो यहाँ पर जब हम federalism की बात करते हैं कि शुरुआत में दो स्तर थे, तीसरे स्तर जुड़ गया आपका लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का, और इसमें डिसेंट्रलाइजेशन हो गया है ना। डिसेंट्रलाइजेशन में थ्री टायर ऑफ जो डेमोक्रेसी है, पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटीज, इन सभी की जो बात है वह की गई है, ये आप पढ़ लेना, ये सारी बातें हमारी हो गई।
इसके अलावा एक थोड़ा सा एक और मुद्दा है कि देखो वैसे जब हम federalism प्रैक्टिस की बात करेंगे ना कि बच्चों किस तरीके से हमने federalism को लागू किया, तो देखो हमने ना केवल federalism को अपनाया बल्कि इसके अलावा ऐसी हमने राजनीतिक व्यवस्था अपनाई जो कि सपोर्ट करती है उसको, तो हमारे जो नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स है ये सपोर्ट करेगी। तो केवल संघवाद को कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देने से ये चीजें नहीं हो जाती, बल्कि उसको प्रैक्टिस में लाने के लिए एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम डेवलप हुआ, ठीक है, ये ये बात हो गई। एंड दूसरी बात है इसमें कि अगर किसी तरह का जो विवाद है वह होता है तो फिर इसके लिए क्या है हमारे पास चार बातें। अच्छा फिर से यहाँ पर लिख देती हूँ मैं साइड में, आप याद रखिएगा बच्चों कि अगर हम देखें कि संघीय व्यवस्था आखिर चलती कैसे है, ठीक है, how the how is federalism practice, तो सबसे फर्स्ट सबसे पहली बात तो कि हमारे पास संविधान है, है ना, क्या है आपके पास? संविधान है, संविधान में प्रावधान है, संवैधानिक प्रावधान, तो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन। लेकिन केवल संविधान से तो कुछ नहीं होता ना, कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन है ये बात तो अलग है, लेकिन हम इसको लागू ना करने लागू ही ना करें तो तो सेकंड ये है इसमें कि हमारा जो नेचर है, नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, ये सपोर्ट करता है federalism को, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, ठीक है, लोकतंत्रात्मक जो राजनीति है ये सपोर्ट कर रहा है। तीसरा है बच्चों की हमारे संघवाद की जो भावना है, ठीक है, जो स्पिरिट ऑफ federalism है, जो संघवाद की भावना है। और चौथा है इसमें respect for diversity, respect for diversity, अनेकता में एकता, हिंदी की विशेषता है ना। तो हमारे यहाँ जो विविधता है इसका सम्मान किया जाता है, साथ ही साथ में रहने, विविधताओं के साथ साथ में रहने की जो एक इच्छा है वो हमारे संघवाद को बनाती है। तो यहाँ पर ये चार बातें हो गई। इसके अलावा देखो कि समय समय पर संघवाद को चुनौतियां मिलती रही। फॉर एग्जाम्पल सबसे फर्स्ट है लिंग्विस्टिक स्टेट्स, भाषा के आधार पर जब राज्यों का गठन हुआ ना, ये पहली परीक्षा थी। आपको पता है पहला स्टेट कौन सा था? आंध्रा, है ना। भाषा के आधार पर जब हम गठन की बात करेंगे, आप 1947 का मैप देख लो पॉलिटिकल, और आप 2022 का मैप देख लो, आपको बहुत फार डिफरेंस मिल जाएगा, बहुत ज्यादा जो अंतर है वह मिल जाएगा, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर दे रखी है हमारी संसद को, वह पॉलिटिकल मैप को चेंज कर सकती है, ज्योग्राफिकल को चेंज नहीं कर सकती, वरना वो भी कर देती। ये पावर किसके पास है? तो बहुत सारे राज्य खत्म हो गए, है नहीं, उनका अस्तित्व अब नहीं रहा, कुछ कुछ में मर्ज हो गए, किसी की सीमाएं कम कर दी गई, किसी को बांटकर नए राज्य बना दिए गए। तो हमने काफी सारे ऐसे राज्यों में जो परिवर्तन आप देखा कि बिहार, झारखंड है, आंध्रा है, तेलंगाना है, ठीक है, उत्तराखंड है, यूपी है, बहुत सारे स्टेट, एमपी है, छत्तीसगढ़ है। तो यहाँ पर ये सारे जो स्टेट आप देखो, पंजाब, हरियाणा, तो ये सब जो है वह अलग अलग किस तरीके से जो है आप वर्तमान में पॉलिटिकल मैप देखते हो बच्चों। तो ये जो गठन है वह काफी चेंज हुआ हमारे यहाँ पहले से। तो एक पहले ये चुनौती आती थी, लगता था कि भाई ये चैलेंज जो है वह होगा, क्योंकि हमारे यहाँ भाषा आधार पर अगर आप बनाओगे और बेसिकली आप शुरुआत देखो तो शुरुआत में मांग क्या हो, चूंकि कांग्रेस एक बार गलती से जीभ फिसल गई थी, है ना, तो उसमें क्या कहा था कांग्रेस ने कि भाई जैसे ही हम स्वतंत्र हो जाते हैं वैसे ही हम अलग अलग भाषा के आधार पर जो राज्यों का गठन है वह करेंगे, वन लैंग्वेज वन स्टेट। लेकिन आगे जब पार्टीशन हुआ उसके बाद इस चीज को बर्दाश्त कर पाना ना संभव नहीं हो पाया कि ऑलरेडी इतनी हिंसा और इतना जो एक बंटवारा जो है वह झेल चुके थे, अब देश में इतनी शक्ति नहीं थी कि वह इस आधार पर भी बंटवारा कर सके, वन लैंग्वेज वन स्टेट। आपने पता होगा धर कमीशन, धर आयोग बनता है, फजल अली आयोग बनता है, ठीक है, जेवीपी कमेटी बनती है, बहुत सारी चीजें। और वहां पर उनके द्वारा क्या कहा जाता है कि एक भाषा एक राज्य, भाषा एक आधार हो सकता है लेकिन एक भाषा एक राज्य नहीं होगा। तो हमारे अंततः क्या हुआ कि हमारा जो ये राज्यों का पुनर्गठन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राज्यों का पुनर्गठन हुआ लेकिन अभी भी हो रहा है कहीं ना कहीं। जैसे लेटेस्ट आप जम्मू कश्मीर का देख लो, लेटेस्ट आप दमन एंड दादरा नागर हवेली उसका मर्जर देख लो। यहाँ पर आप देखोगे बच्चों कि किस तरीके से पॉलिटिकल मैप चेंज हो गया, लेकिन ऐसा कि देश कई भागों में बट जाए ऐसा पॉसिबल नहीं हुआ है ना। हमारी जो एकता है वह बनी रही, ये इसके लिए चुनौती ज्यादा नहीं हो पाया। अब जानते हो सबसे बड़ी प्रॉब्लम लैंग्वेज पॉलिसी, भाषाई नीति। अभी भी देखो आप देखोगे कि एक रिपोर्ट जो है वह लैंग्वेज कमीशन भाषा आयोग के द्वारा, राजभाषा आयोग के द्वारा जो है वह सौंपी गई। राष्ट्रपति जो हमारी श्री श्रीमती जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उनको एक जो राजभाषा आयोग ने रिपोर्ट सौंपी उसमें काफी विवादास्पद जो चीजें हैं वह कही गई। एक्चुअली देखो हुआ क्या क्या था कि जब हमारा देश आजाद हुआ 1965 जो है वह ऐसा समय रखा गया था कि जब हम as a official language English का यूज बंद कर देंगे, एज अ आधिकारिक भाषा हमें क्या करना था कि स्टॉप करना था इंग्लिश का यूज। लेकिन जो अच्छा एक और आंकड़ा पहले बताती हूँ तब समझ पाओगे। हिंदी की अगर हम बात करें ना बच्चों तो लगभग 40% ऐसे लोग हैं जो कि डायरेक्ट रूप से है जिसकी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है एज पर 2011 सेंसस। और यहाँ पर लगभग 15-16% लोग ऐसे हैं जो कि एज अ सेकंड लैंग्वेज या फिर जानते या समझते हैं हिंदी। तो इस तरीके से हम लगभग लगभग 55% आंकड़ा देख लेते हैं और सामान्य रूप से बोलचाल की भाषा में लोग बोल देते हैं कि 60% लोग हैं जो कि हिंदी को जानते समझते हैं। लेकिन फिर भी हमने एज अ एज अ हम नेशनल लैंग्वेज हम हिंदी को हमने घोषित नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे जैसे हम साउथ के स्टेट देखें कि वहां पर बेंगलोर पे अगर आप वहां के मेट्रो स्टेशन पर हिंदी को बढ़ावा देने के लिए हिंदी में कुछ छपवा देते हो, एक बैनर लगवा देते हो, वहां के लोगों ने आक्रोश में उसको फाड़ के फेंक दिया। तो आप थोप नहीं सकते ना भाषा। अभी रिसेंटली द हिंदू का कई आर्टिकल्स आए जिसपे कि ये कहा कि आप इम्पोज तो नहीं कर सकते हिंदी को, थोप नहीं सकते आप, ठीक है। तो यहाँ आप बढ़ावा देने का प्रयास कीजिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप थोपो मत। तो यहाँ पर क्या है बच्चों की आपको पता हो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में 22 जो भाषाएं हैं, है ना, ऐसा लिस्टेड उसको किया गया है। इसके अलावा देखो 21, ठीक है, 21 जो लैंग्वेज इसमें लिखा हुआ है, और इसके साथ आपको याद रखना कि 1965 के बाद भी जो English है वह कंटिन्यू रही बिकॉज ऑफ ऐसे स्टेट थे जो कि नॉन हिंदी स्टेट थे, उनके द्वारा विरोध किया गया। और अभी हिंदी जो है वह हमारी राजभाषा है, राष्ट्रभाषा नहीं है। राजभाषा, राष्ट्रभाषा, ऑफिशियल लैंग्वेज घोषित कर देना is a different thing, and अगर हम कहें नेशनल लैंग्वेज वो गलत है, नेशनल लैंग्वेज वर्ड नहीं आता इसके लिए, ठीक है। अब देखो थर्ड हम देखेंगे सेंट्रल स्टेट रिलेशन। आगे हम इसको ध्यान से पढ़ेंगे कि समय समय पर अगर किसी तरह के इनमें कोई डिस्प्यूट या कुछ होता है उसके लिए जो हमारी न्यायपालिका में बैठी हुई है, समटाइम्स ये भी किस तरीके से चैलेंजिंग हो जाता है। डिसेंट्रलाइजेशन में आपको बस यही देखना है बच्चों कि पहले जो है वह हमारे पास क्या था कि दो स्तर पर सरकारें थी, बस सेम बात रिपीट है, सेंट्रल स्टेट और फिर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आ जाती है। वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि भाई किस तरीके से थ्री टायर के जो है वह कुछ फीचर्स है, इसके बाद आपका पंचायती राज सिस्टम है, इसके बाद आपका म्युनिसिपैलिटीज है, और ये सारी बातें मैं आपको बता चुकी हूँ पहले ही, ठीक है। तो इस तरीके से आज का जो चैप्टर है वह हमारा खत्म हो गया। तो आज हमने बात की federalism की, जो कि आपका पॉलिटी का टेंथ का चैप्टर नंबर टू है, और इसमें हमने कौन-कौन से टॉपिक कवर किए, व्हाट इज federalism, कैसे, क्या इसके फीचर्स हैं, और हमने कई तरीकों को हमने जाना समझा। आई होप आपको जो है वह आज की क्लास पसंद आई होगी, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखना ये चार पांच बातें हमने समझी। federalism क्या है, इसकी डेफिनेशन फिर से एक, एक बार सुन लो। federalism क्या है, federalism is a system of government, और यहाँ पर in which the same territory is controlled by two level of government and same citizen group. इसके अलावा हमने दो तरीकों को और समझा, कमिंग टुगेदर federalism क्या है, होल्डिंग टुगेदर federalism क्या है, ठीक है। एंड, uh, काफी सारे जो क्वेश्चंस है वह हमने देखे। एक बात जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम रट लेना कि कौन सा आपका यूनिटरी सिस्टम का प्रोविजन होगा, कौन सा आपका फेडरल सिस्टम का जो प्रोविजन है वह होगा, ठीक है। क्लियर है बच्चों? इसके अलावा हमने फीचर्स ऑफ federalism की बात की, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको कैसी लगी आज की क्लास प्लीज कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है तो चेंज करने के लिए आपको टू थर्ड मेजोरिटी एंड आपको रेक्टिफाई करना चाहिए आधे से ज्यादा राज्यों के द्वारा। चलिए, so thank you, thank you so much. Class अच्छी लगे और जो भी आपके कमेंट्स हो आप जरूर कीजिए, जो भी आपके सुझाव हों। इसके अलावा कंसिस्टेंसी जो है वह अपनी बनाए रखिए, आपके लिए क्लासेस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कंसिस्टेंसी तो आपको बच्चों बनाए ही रखनी होगी, ठीक है। सो चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.